की। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा पंजाब न्यूली क्रिएटेड ऑन, यानी कि जो पंजाब था वो कब बना था? ये बना था एक नवंबर 1966 को, इसलिए हमारा आंसर बनेगा एक नवंबर 1966। उसके बाद सेकंड देखिए, capital of Punjab and Haryana. Haryana और पंजाब की दोनों की सेम कैपिटल है, वो है Chandigarh. Chandigarh is the capital of Punjab and Haryana. Next देखिए third number question, which sector not existed in Chandigarh. कौन सा सेक्टर है जो चंडीगढ़ में एग्जिस्ट नहीं करता है? वो है सेक्टर तेरह, इसलिए हमारा आंसर है थर्टीन सेक्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए fourth number question, who is known as the architecture of Punjab. जो पंजाब है इसके आर्किटेक्चर के नाम से किसको जाना जाता है? ये है ली कॉर्ब्यूजर। ली कॉर्ब्यूजर जो हैं इनको जाना जाता है पंजाब के आर्किटेक्चर के फॉर्म में, इसलिए हमारा आंसर बनेगा ली कॉर्ब्यूजर। उसके बाद आपने ये भी याद रखना है जो ली कॉर्ब्यूजर हैं ये कहाँ से थे? ये फ्रांस से थे। और आपने ये भी याद रखना है इनको अपॉइंट किसने किया था पंजाब का जो ढांचा था उसको सेटअप करने के लिए, ये इन्होंने अपॉइंट किया था जवाहरलाल नेहरू ने। ये भी आपने याद रखना है, ये है फ्रांस के और इनको अपॉइंट किया था जवाहरलाल नेहरू जी ने। नेक्स्ट देखिए fifth number question, who is the architecture of Chandigarh. जो चंडीगढ़ है उसका ढांचा जो था वो किसने सेटअप किया था? ये किया था ली कॉर्ब्यूजर ने, इसलिए हमारा इस क्वेश्चन का भी राइट आंसर बनेगा ली कॉर्ब्यूजर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who is the designer of rock garden in Chandigarh. जो चंडीगढ़ में एक रॉक गार्डन है इसका जो डिज़ाइन है किसने सेटअप किया था? ये किया था नेक चंद ने, इसलिए हमारा राइट आंसर बनेगा नेक चंद। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी एग्जाम में आ चुका है, याद रखिए। रॉक गार्डन का जो डिज़ाइन था वो सेटअप किया था नेक चंद ने। नेक्स्ट देखिए seventh number question, which of the following type of Punjab shape. जो पंजाब है इसकी किस टाइप की शेप है? इसकी जो शेप है वो है ट्रायंगुलर शेप। ये याद रखना है आपने, ट्रायंगुलर शेप है जो पंजाब की शेप है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए eighth number question, Punjab share international boundaries with which country. जो पंजाब है ये इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर करता है किस कंट्री के साथ? ये करता है पाकिस्तान के साथ। पाकिस्तान के साथ हमारा जो पंजाब है वो बाउंड्री शेयर करता है, इसलिए हमारा आंसर बनेगा पाकिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, how many districts of Punjab share international boundaries with Pakistan. जो पाकिस्तान है इसके साथ हमारे कितने जो ज़िले हैं वो इसके साथ कनेक्ट हैं, यानी कि पाकिस्तान के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं, वो हैं छः ज़िले। कौन कौन से? पठानकोट, फाजिलका, फिरोजपुर, अमृतसर, गुरदासपुर और तरनतारन। मैं रिपीट कर देता हूँ, पठानकोट, फाजिलका, फिरोजपुर, अमृतसर, गुरदासपुर और तरनतारन, ये जो छः ज़िले हैं ये शेयर करते हैं पाकिस्तान के साथ अपनी बाउंड्री, इसलिए याद रखना है आपने ये छः ज़िले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दस number question, how many kilometres of total border of Punjab with Pakistan. जो पंजाब का बॉर्डर है पाकिस्तान के साथ वो कितने किलोमीटर दूर है, यानी कि बॉर्डर कितने आ, किलोमीटर का है, वो है पाँच सौ तिरवंजा किलोमीटर का, इसलिए हमारा राइट आंसर बनेगा पाँच सौ तिरवंजा किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ग्यारह number question, Punjab is located in which direction of India. जो पंजाब है ये इंडिया के कौन सी डायरेक्शन में लोकेटेड है? ये लोकेटेड है नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में, और जो पाकिस्तान है वो भी है नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में, इसलिए आपको कंफ्यूज नहीं होना है। और जो पंजाब है वो भी है नॉर्थ वेस्ट में, और जो पाकिस्तान है इंडिया की डायरेक्शन में वो भी है नॉर्थ वेस्ट में, याद रखिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तेरह number question, Punjab share national boundaries with how many states of India. कितनी स्टेट्स के साथ जो पंजाब है वो अपनी नेशनल बाउंड्री शेयर करता है? वो है चार स्टेट। कौन कौन सी? हरियाणा, राजस्थान, जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश। ये चार स्टेट्स हैं जिनके साथ पंजाब है जो वो अपनी बाउंड्री शेयर करता है। याद रखिए Haryana, Rajasthan, Jammu Kashmir and Himachal Pradesh. Next question देखिए चौदह number question, which is the state animal of Punjab. जो पंजाब का स्टेट एनिमल है वो कौन सा है? वो है ब्लैक बक। ब्लैक बक जो है जिसको काला हिरण बोलते हैं पंजाबी में, ये भी आप याद रख सकते हो, काला हिरण बोलते हैं जो ब्लैक बक है, ये स्टेट एनिमल है पंजाब का। नेक्स्ट देखिए स्टेट बर्ड ऑफ पंजाब। जो स्टेट बर्ड है पंजाब का यानी कि पंछी, जो राजपंछी है पंजाब का वो कौन सा है? उसका नाम है गौसक और बाज, जिसको पंजाबी में बोलते हैं बाज। ये है state bird of Punjab. Next देखिए which is the state tree of Punjab. जो पंजाब का स्टेट दरख्त है वो कौन सा है? वो है शीशम या फिर टाली। शीशम या फिर टाली, ये है state tree of Punjab. Next देखिए स्टेट स्पोर्ट ऑफ पंजाब। पंजाब की जो स्टेट स्पोर्ट है वो कौन सी है? उसका आंसर होगा kabaddi. Kabaddi is the state sport of Punjab. Next देखिए अठारह number question, Punjabi language become compulsory and state language in. जो पंजाबी लैंग्वेज है ये कंपलसरी लैंग्वेज बनी थी पंजाब में और स्टेट लैंग्वेज का दर्जा मिला था। कब मिला था? ये मिला था 1966 को। 1966 के वंड के समय, उस समय पंजाबी जो है इसको स्टेट लैंग्वेज का दर्जा दिया गया था पंजाब में, इसलिए हमारा आंसर बनेगा उन्नीस सौ छियासठ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए उन्नीस number question, which is the second official language of Punjab. जो सेकंड ऑफिशियल लैंग्वेज है पंजाब की वो कौन सी है? उसका आंसर है Hindi. Hindi is the second official language of Punjab. जो फर्स्ट है वो तो आपको मैंने ऊपर बताया ही है, वो है पंजाबी, सेकंड है हिंदी और थर्ड है इंग्लिश और फोर्थ जो ऑफिशियल लैंग्वेज है पंजाब की वो है उर्दू। ये भी याद रखिए, काफ़ी बारी सीरियल ऑर्डर में लगाने के लिए आ जाते हैं, याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बीस number question, Punjab is the second official language in. जो पंजाबी है ये कितनी स्टेट्स में, स्टेट, कितनी स्टेट की सेकंड ऑफिशियल लैंग्वेज है? ये है दो स्टेट और एक यूटी, एक है हरियाणा, एक हिमाचल प्रदेश और एक दिल्ली। इन तीनों की जो सेकंड ऑफिशियल लैंग्वेज है वो है पंजाबी, ये याद रखिए। नेक्स्ट देखिए इक्कीस number question, which is the first governor of Punjab. जो फर्स्ट गवर्नर है पंजाब के उनका नाम है चंदूलाल माधवलाल त्रिवेदी। ये है first governor of Punjab Chandulal Madhavlal Trivedi. उसके बाद नेक्स्ट देखिए जो प्रेजेंट में गवर्नर हैं पंजाब के उनका नाम है वीपी सिंह बदनौर। वीपी सिंह बदनौर हैं प्रेजेंट टाइम में गवर्नर ऑफ पंजाब। आज है चौदह दिसंबर दो हज़ार उन्नीस। मैं आपको ये बता दूं चौदह दिसंबर दो हज़ार उन्नीस है आज तक, यानी कि जिस जो मैं इसमें आपको डाटा प्रोवाइड कर रहा हूं आज तक का ये डाटा जो है वो अपडेटेड है, अपडेटेड है। अगर इसके बाद कुछ अपडेटेड होता है तो आप इसको खुद अपडेट कर सकते हो, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट जो होंगे वो इसको बाद में भी देखेंगे, इसलिए आपको इस वीडियो को उस अकॉर्डिंग अपडेट करना है। जैसे फॉर एग्जांपल वीपी सिंह बदनौर के बाद कोई और गवर्नर बनते हैं पंजाब के, उस हिसाब से आपने उसको लिखना है और याद करना है।
ये डाटा आज तक का जो है वो अपडेटेड है, याद रखिए। उसके बाद देखिए फर्स्ट सीएम ऑफ पंजाब, जो फर्स्ट चीफ मिनिस्टर थे पंजाब के, उनका नाम है गोपी चंद भार्गवा। गोपी चंद भार्गवा हैं, ये है first CM of Punjab. Next देखिए प्रेजेंट, प्रेजेंट में जो सीएम है पंजाब के, उनका नाम है कैप्टन अमरिंदर सिंह। कैप्टन अमरिंदर सिंह जो हैं ये प्रेजेंट में सीएम हैं पंजाब के। नेक्स्ट देखिए which is the following first speaker of Punjab Vidhan Sabha. जो पंजाब की विधानसभा है इसमें जो फर्स्ट स्पीकर थे उनका क्या नाम है? उनका नाम है कपूर सिंह। कपीर, कपूर सिंह जो हैं ये फर्स्ट स्पीकर हैं पंजाब के विधानसभा के। नेक्स्ट देखिए जो प्रेजेंट में स्पीकर हैं पंजाब की विधानसभा के, उनका नाम है राणा कंवरपाल सिंह। राणा के पी सिंह जो हैं ये प्रेजेंट में स्पीकर हैं पंजाब की विधानसभा के, याद रखिए। नेक्स्ट देखिए उसके बाद नेक्स्ट आते हैं डेप्यूटी स्पीकर। जो डेप्यूटी स्पीकर हैं पंजाब की विधानसभा के फर्स्ट, उनका नाम क्या है? उनका नाम है ठाकुर पंचन चंद। ठाकुर पंचन चंद जो हैं ये फर्स्ट डेप्यूटी स्पीकर हैं पंजाब की विधानसभा के, याद रखिए। क्योंकि जो स्पीकर हैं सभी को पता होता है, बट जो डेप्यूटी स्पीकर होते हैं वो नहीं पता होता है, इसलिए आपने याद रखना है। जो ठाकुर पंचन चंद हैं ये फर्स्ट डेप्यूटी स्पीकर हैं पंजाब की विधानसभा के। अगर पूछा जाए जो प्रेजेंट में डेप्यूटी स्पीकर हैं पंजाब की विधानसभा के, उनका क्या नाम है? उनका नाम है अजैब सिंह भट्टी। अजैब सिंह भट्टी जो हैं ये प्रेजेंट टाइम में डेप्यूटी स्पीकर हैं पंजाब की विधानसभा के, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट देखिए which of the following is the CM of Punjab in 1966, यानी कि जब वंड हुई थी पंजाब और हरियाणा की, उस समय में जो सीएम थे पंजाब के, उनका क्या नाम है? उनका नाम है गुरमुख सिंह मुसाफिर। गुरमुख सिंह मुसाफिर थे जब पंजाब और हरियाणा की वंड हुई थी 1966 में, उस समय जो सीएम थे, चीफ मिनिस्टर थे, उनका नाम है गुरमुख सिंह मुसाफिर। नेक्स्ट आता है थर्टीएथ नंबर क्वेश्चन, तीस number question, which of the following is the first women CM of Punjab. यहाँ पर वुमेन भी आएगा। फर्स्ट जो वुमेन सीएम बनी थी उनका नाम है बीबी राजेंद्र कौर भट्ठल। ये बनी थी उन्नीस सौ छियानवे में, 1996 में बनी थी जो बीबी राजेंद्र कौर भट्ठल बनी थी, फर्स्ट वुमेन सीएम बनी थी पंजाब की, ये भी आपने याद रखना है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए who is the governor of Punjab in 1984। उन्नीस सौ चौरासी के समय में जो गवर्नर थे पंजाब के, उनका क्या नाम है? उनका नाम है भरनव दत्त पांडे। भरनव दत्त जो हैं, पांडे जो हैं, ये हैं फर्स्ट जो गवर्नर थे उन्नीस सौ चौरासी के समय, ये आपने याद रखना है। ये क्वेश्चन काफ़ी बार आ चुका है एग्जाम में। और इनको एक नाम दिया जाता है, यानी कि इनको एक टाइटल दिया जाता है ऑपरेशन ब्लू स्टार। आपसे पूछा जाता है किस फेमस पर्सनैलिटी को एक टाइटल दिया जाता है जिसका नाम है ऑपरेशन ब्लू स्टार, उसका आंसर होगा भरनव दत्त पांडे। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार एग्जाम में आ चुका है, सो याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बत्तीस number question, who was the first chief justice of Punjab and Haryana high court. जो पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट है चंडीगढ़ में, उसके जो फर्स्ट चीफ जस्टिस बने थे उनका क्या नाम है? उनका नाम है रामलाल सिंह। जस्टिस रामलाल सिंह जो हैं ये फर्स्ट चीफ जस्टिस थे पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट के। और जो प्रेजेंट में चीफ जस्टिस हैं पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट के, उनका नाम है रविशंकर झा। रविशंकर झा जो हैं ये प्रेजेंट में चीफ जस्टिस हैं पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट के। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो प्रेजेंट चीफ जस्टिस वाला है, आज तक का ये अपडेटेड है। अगर इसके बाद कोई प्रेजेंट में बनते हैं चीफ जस्टिस तो उस हिसाब से आप इसको नोट कर सकते हो।
बरनाला कोर्ट का जो सबॉर्डिनेट कोर्ट का जो अभी रिसेंटली एग्जाम हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। उन्होंने पूछा था जो प्रेजेंट में चीफ जस्टिस है पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट के, उनका क्या नाम है? उनका नाम है रविशंकर झा, याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, श्रोमणी अकाली दल ये जो पार्टी है इसको किसने क्रिएट किया था? सैड पार्टी जो है ये इसको क्रिएट किया था जनरल गुरनाम सिंह ने। याद रखना है आपने, जनरल गुरनाम सिंह जो हैं ये इसके फर्स्ट सीएम बने थे उन्नीस सौ सताहठ में। ये पार्टी क्रिएट हुई थी उन्नीस सौ सताहठ में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पैंतीस number question, Punjab has which type of legislature? जो पंजाब की लेजिस्लेचर है वो किस टाइप की है? ये है यूनिकैमरल। एक होता है यूनिकैमरल, एक होता है बाईकैमरल। यूनिकैमरल का अर्थ होता है एक ही हाउस होना, यानी कि विधानसभा होना एक स्टेट में, और जो बाईकैमरल होता है उसका अर्थ होता है विधानसभा और विधान परिषद, ये दोनों हाउस होना उसको बोलते हैं बाईकैमरल। पंजाब की जो लेजिस्लेचर है वो है यूनिकैमरल। एक सौ सतारह सीट्स हैं पंजाब की विधानसभा में, तेरह है लोकसभा में और सात है राज्यसभा में, याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीस number question, total area of Punjab in square kilometre is, जो टोटल एरिया है पंजाब का वो कितना है? वो है पचास हज़ार तीन सौ बासठ स्क्वायर किलोमीटर। ये है टोटल एरिया ऑफ पंजाब, पचास हज़ार तीन सौ बासठ स्क्वायर किलोमीटर एरिया है पंजाब का, याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सैंतीस number question, what is the total forest area of Punjab? जो टोटल फॉरेस्ट एरिया है पंजाब का वो है तीन हज़ार ग्यारह किलोमीटर, इसलिए आपने याद रखना है तीन हज़ार ग्यारह किलोमीटर जो है वो है फॉरेस्ट एरिया ऑफ पंजाब। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अठतीस number question, total area of Punjab dash percentage total area of India. जो टोटल एरिया है इंडिया का उसके एरिया के कितने परसेंटेज है जो पंजाब का टोटल एरिया है वो है एक पॉइंट फाइव फोर परसेंट। ये क्वेश्चन भी आया था बरनाला जो कोर्ट का एग्जाम हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। उन्होंने पूछा था जो पंजाब का टोटल एरिया है वो इंडिया के एरिया के कितने परसेंटेज है, उसका आंसर होगा वन पॉइंट फाइव फोर परसेंट। याद रखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उनतालीस number question, total division of Punjab is, जो पंजाब में टोटल डिवीजन है वो कितनी है, उसका आंसर होगा पाँच। पंजाब में टोटल डिवीजन हैं पाँच, कौन कौन सी? पटियाला, जलंधर, रोपड़, फिरोजपुर और फरीदकोट। और टोटल जो ज़िले हैं बाई हैं, वो जो बाई ज़िले हैं वो इन्हीं पांच जो डिवीजन्स हैं वो उनमें डिवाइड किए हुए हैं। जैसे फॉर एग्जांपल पटियाला में कौन कौन से ज़िले आते हैं? पटियाला, संगरूर, लुधियाना, फतेहगढ़ साहिब और मोहाली, ये सारे ज़िले जो आते हैं वो आते हैं पटियाला डिवीज़न में। उसके बाद जलंधर, जलंधर में आते हैं जलंधर, अमृतसर, पठानकोट, गुरदासपुर, तरनतारन, कपूरथला और होशियारपुर। उसके बाद रोपड़, रोपड़ में दो ही आते हैं, रोपड़ और नवां शहर। नेक्स्ट आता है फिरोजपुर, फिरोजपुर में चार आते हैं, जैसे फिरोजपुर, फजिल्का, मुक्तसर और मोगा, ये सारे ज़िले आते हैं फिरोजपुर डिवीज़न में। उसके बाद फरीदकोट, फरीदकोट में तीन ज़िले आते हैं, फरीदकोट, मानसा और बठिंडा, ये तीन ज़िले आते हैं फरीदकोट। याद रखिए इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है चार ऑप्शन देके इनमें से कौन सी डिवीज़न जो है वो पंजाब की नहीं है, तो आपने याद रखना है पटियाला, जलंधर, रोपड़, फिरोजपुर और फरीदकोट, ये सारी जो हैं ये डिवीज़न हैं पंजाब की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चालीस number question, total districts of Punjab are, आज तक के जो टोटल ज़िले हैं पंजाब के वो हैं बाईस। अगर इसके बाद कोई नया ज़िला बनता है तो आप उसके हिसाब से मार्क कर सकते हो, उस हिसाब से नोट कर सकते हो। बट आज हैं बाईस ज़िले पंजाब में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, total tehsils of Punjab are, जो पंजाब में टोटल तहसील्स हैं वो कितनी हैं? वो हैं 83, यानी कि तिरासी जो हैं वो हैं टोटल तहसील्स पंजाब में। याद रखिए, अगर पूछा जाए जो लेटेस्ट बनी है वो कौन सी बनी है, उसका आंसर होगा मजीठा। मजीठा जो है ये लेटेस्ट तहसील बनी है 2016 में, ये भी आपने याद रखना है। आपसे पूछा जा सकता है जो कौन सी तहसील है जो लेटेस्ट बनी है 2016 में, उसका आंसर होगा मजीठा तहसील। नेक्स्ट देखिए, टोटल सब तहसील्स ऑफ पंजाब, जो टोटल सब तहसील्स हैं पंजाब में वो कितनी हैं, उसका आंसर होगा 87, सतासी हैं टोटल सब तहसील्स पंजाब में। और जो लेटेस्ट बनी है उसका आंसर होगा जीरकपुर। जीरकपुर जो है ये लेटेस्ट सब तहसील बनी है, ये आपने याद रखना है। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है ब्लॉक। ब्लॉक जो है पंजाब में वो है एक सौ सैंतालीस, टाउन है एक सौ तरतालीस और जो सिटी है वो है चौहत्तर, सेवेंटी फोर। उसके बाद जो विलेजेस हैं पंजाब में वो सबसे ज़्यादा हैं, वो है बारह हज़ार पाँच सौ इक्यासी। बारह हज़ार पाँच सौ इक्यासी जो हैं वो विलेजेस हैं पंजाब में, ये याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है तिरतालीस number question, total population of Punjab as per 2011 census, जो 2011 में सेंसस हुआ था उसके अकॉर्डिंग पंजाब की जो पॉपुलेशन है टोटल वो कितनी है, उसका आंसर होगा दो करोड़ सत्तर लाख तिरतालीस हज़ार। दो करोड़ सत्तर लाख तिरतालीस हज़ार जो है अप्रॉक्सीमेटली ये जनसंख्या है पंजाब की 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग, याद रखिए। अगर पूछा जाए पंजाब में मेल पॉपुलेशन कितनी है, उसका आंसर होगा बवंजा पॉइंट आठ परसेंट, यानी कि फिफ्टी टू पॉइंट एट परसेंट जो है वो है मेल पॉपुलेशन। अगर पूछा जाए फीमेल, उसका आंसर होगा 47.2%, ये है फीमेल पॉपुलेशन। उसके बाद अगर बात की जाए रूरल पॉपुलेशन की, यानी कि जो गांव में रहते हैं लोग, उनकी है संख्या बासठ पॉइंट पाँच परसेंट। उसके बाद अगर बात की जाए शहरों वालों की, यानी कि अर्बन पॉपुलेशन की, वो है सैंतीस पॉइंट पाँच परसेंट। नेक्स्ट आता है लैटिट्यूड ऑफ पंजाब, जो पंजाब का लैटिट्यूड है वो कितना है, उसका आंसर होगा उनतीस डिग्री तीन मिनट नॉर्थ टू बत्तीस डिग्री बत्तीस मिनट नॉर्थ, ये है जो लैटिट्यूड है पंजाब का। मैं रिपीट कर देता हूँ, उनतीस डिग्री तीन मिनट नॉर्थ टू बत्तीस डिग्री बत्तीस मिनट नॉर्थ। उसके बाद नेक्स्ट बात, बात आती है लॉन्गिट्यूड की। लॉन्गिट्यूड जो है पंजाब का वो है तिहत्तर डिग्री पचवंजा मिनट ईस्ट टू छिहत्तर डिग्री पंजाह मिनट ईस्ट, ये है लॉन्गिट्यूड पंजाब का, याद रखिए। नेक्स्ट बात आती है डेंसिटी ऑफ पंजाब। पंजाब की जो डेंसिटी है यानी कि एक किलोमीटर में कितने लोग रहते हैं, एक स्क्वायर किलोमीटर में कितने लोग रहते हैं, उसका वो, वो अर्थ होता है डेंसिटी का, ये याद रखिए। जो पंजाब की डेंसिटी है वो है पाँच सौ इक्यावन पर स्क्वायर किलोमीटर, यानी कि एक किलोमीटर में जो संख्या रहती है वो रहते हैं पाँच सौ इक्यावन लोग, याद रखिए। डेंसिटी ऑफ पंजाब जो है वो है पाँच सौ इक्यावन पर स्क्वायर किलोमीटर। नेक्स्ट बात आती है सेक्स रेशो ऑफ पंजाब की, यानी कि सेक्स रेशो क्या कहती है पंजाब की। अडल्ट सेक्स रेशो जो है उसके अकॉर्डिंग जो गर्ल्स हैं वो हैं आठ सौ पचानवे as per two thousand boys, यानी कि एक हज़ार बॉयज़ के मुताबिक जो गर्ल्स हैं उनकी संख्या है आठ सौ पचानवे, ये है अडल्ट सेक्स रेशो। उसके बाद अगर बात की जाए चाइल्ड सेक्स रेशो की, यानी कि बच्चियों की, ये है आठ सौ छियालीस एक हज़ार बॉयज़ के अगेंस्ट, ये हैं चाइल्ड सेक्स रेशो। उसके बाद बात की जाए अगर लिटरेसी रेट की, लिटरेसी रेट जो है पंजाब का वो है पचहत्तर पॉइंट आठ percent, seventy five point eight percent जो है वो है लिटरेसी रेट पंजाब का। उसके बाद अगर बात की जाए मेल की, यानी कि जो आदमी हैं पढ़े लिखे वो कितने हैं, उसका आंसर होगा अस्सी पॉइंट पाँच, अस्सी पॉइंट पाँच परसेंट जो हैं ये है मेल लिटरेसी रेट पंजाब का। उसके बाद बात की जाए अगर फीमेल लिटरेसी रेट की, वो है सत्तर पॉइंट सात परसेंट, ये है फीमेली फीमेल लिटरेसी रेट और ये है मेल लिटरेसी रेट। नेक्स्ट बात आती है फोर्टी सेवन्थ नंबर क्वेश्चन की, maximum religion found in Punjab, जो सबसे ज़्यादा रिलीजन पाया जाता है पंजाब में वो कौन सा है, उसका आंसर होगा सिख रिलीजन। सिख रिलीजन जो है ये पाया जाता है सतवंजा परसेंट पंजाब में, फिफ्टी सेवन परसेंट जो लोग रहते हैं पंजाब में वो अडॉप्ट करते हैं सिख रिलीजन को, याद रखिए फिफ्टी सेवन परसेंट। ये तो बात थी मैक्सिमम रिलीजन की। अगर पूछा जाए मिनिमम रिलीजन कौन सा है पंजाब में, उसका आंसर होगा बुद्ध रिलीजन। जो बुद्ध रिलीजन है ये सिर्फ जीरो पॉइंट एक दो परसेंट है, यानी कि जीरो पॉइंट बारह परसेंट है। ये है सतवंजा परसेंट, ये मैक्सिमम है, और ये है मिनिमम बुद्ध रिलीजन जीरो पॉइंट बारह परसेंट। नेक्स्ट बात आती है हमारी how many municipal corporation in Punjab, जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन होती हैं पंजाब में वो कितनी हैं टोटल, उसका आंसर होगा दस। टोटल दस हैं म्यूनसिपल कॉरपोरेशन पंजाब में। जो टोटल म्यूनसिपल कॉरपोरेशन हैं वो मैंने यहाँ पर लिख भी दी हैं, पटियाला, लुधियाना, अमृतसर, जलंधर, फगवाड़ा, मोगा, होशियारपुर, पठानकोट, मोहाली और बठिंडा। मैं रिपीट कर देता हूँ, पटियाला, लुधियाना, अमृतसर, जलंधर, फगवाड़ा, मोगा, होशियारपुर, पठानकोट, मोहाली और बठिंडा, ये दस म्यूनसिपल कॉरपोरेशन हैं पंजाब की, याद रखिए। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है largest area of Punjab district की, यानी कि सबसे बड़ा जिला कौन सा है पंजाब का, उसका आंसर होगा लुधियाना। लुधियाना जो है ये सबसे बड़ा जिला है पंजाब का। उसके बाद अगर बात की जाए स्मॉलेस्ट की, यानी कि सबसे छोटा जिला कौन सा है पंजाब का, उसका आंसर होगा मोहाली। मोहाली जो है ये सबसे छोटा जिला है पंजाब का, और जो लार्जेस्ट एरिया वाइज है पंजाब का बड़ा जिला वो है लुधियाना। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है लिटरेसी रेट की, यानी कि सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे लोग कहाँ पर हैं, उसका आंसर होगा होशियारपुर। ऐसे याद रख सकते हो आप इसको, होशियारपुर, यानी कि इसमें आपको पहले मिल रहा है होशियार, जो होशियारपुर के जो लोग होते हैं वो क्या होते हैं, होशियार। ऐसे आप लिंक करके याद रख सकते हो। हाईएस्ट लिटरेसी रेट जो है पंजाब में वो कहाँ है, होशियारपुर में, क्योंकि होशियारपुर के जो लोग होते हैं वो क्या होते हैं, होशियार। या ऐसे याद लिंक करके आप याद रखिए, आपको कभी नहीं भूलेगा इस टाइप का क्वेश्चन अगर एग्जाम में आता है। उसके बाद बात आती है लीस्ट लिटरेसी रेट की, यानी कि सबसे ज़्यादा कम पढ़े लिखे लोग कहाँ पर हैं, उसका आंसर होगा मानसा। मानसा में सबसे कम पढ़े लिखे लोग हैं, लीस्ट लिटरेसी रेट है पंजाब में मानसा में।
नेक्स्ट बात आती है हाईएस्ट डेंसिटी ऑफ पंजाब कौन सा जिला है, यानी कि एक किलोमीटर में सबसे ज़्यादा लोग रहते हैं किस ज़िले में, उसका आंसर होगा लुधियाना। लुधियाना में सबसे ज़्यादा लोग रहते हैं एक किलोमीटर में। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है लीस्ट की, यानी कि एक किलोमीटर में सबसे कम लोग कहाँ पर रहते हैं, उसका आंसर होगा मुक्तसर। मुक्तसर में सबसे कम लोग रहते हैं एक किलोमीटर में, मुक्तसर में, याद रखिए। नेक्स्ट बात आती है हाईएस्ट पॉपुलेशन की, यानी कि सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन जो है वो कौन से ज़िले में है, वो है लुधियाना में। लुधियाना में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है और जो लीस्ट पॉपुलेशन है पंजाब की ज़िले में उसका आंसर होगा बरनाला। बरनाला में सबसे कम पॉपुलेशन है, उसके बाद जो हाईएस्ट है वो है लुधियाना। उसके बाद नेक्स्ट बात की जाए in case of adult sex ratio, adult sex ratio की बात की जाए हाईएस्ट है होशियारपुर। जैसे मैंने आपको ऊपर बताया था कि होशियारपुर के लोग जो होते हैं वो होशियार होते हैं और जो उनकी सेक्स रेशो है ये भी है सबसे ज़्यादा, क्योंकि यहाँ पर जो लोग हैं वो ज़्यादा पढ़े लिखे हैं और जो लड़कियों की मृत्यु है वो कम होती है यहाँ पर, इसलिए यहाँ पर सबसे ज़्यादा हाईएस्ट अडल्ट सेक्स रेशो है होशियारपुर में। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है बठिंडा। बठिंडा जो है ये है लीस्ट अडल्ट सेक्स रेशो। अगर बात की जाए यहाँ तो था अडल्ट सेक्स रेशो, अगर बात की जाए चाइल्ड सेक्स रेशो की, इसमें जो हाईएस्ट है वो है नवां शहर और जो कम है वो है तरन तारण। हाईएस्ट है नवां शहर और लीस्ट है तरन तारण। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है ओल्डेस्ट या फिर ऋग्वैदिक पीरियड टाइम पे पंजाब का नेम क्या था, what is the name of Punjab in the oldest और ऋग्वैदिक पीरियड, उसका आंसर होगा सप्त सिंधु। काफ़ी बारी ओल्डेस्ट पूछ लेते हैं, काफ़ी बारी पूछ लेते हैं ऋग्वैदिक पीरियड, इसलिए आपको कंफ्यूज नहीं होना है, चाहे पूछा जाए ओल्डेस्ट चाहे पूछा जाए ऋग्वैदिक, बात एक ही है, तो आपने मार्क करना है सप्त सिंधु। क्योंकि रिसेंटली बरनाला कोर्ट का एग्जाम हुआ था, उसमें इन्होंने क्वेश्चन पूछा था what is the oldest name of Punjab, उसमें आंसर था सप्त सिंधु। नेक्स्ट बात आती है सप्त सिंधु। सप्त सिंधु यानी कि सात नदियों का प्रदेश, उसको बोलते हैं सप्त सिंधु। कौन कौन सी नदियां हैं ये? सतलुज, ब्यास, रावी, चनाब, झेलम, सरस्वती और इंडस। मैं रिपीट कर देता हूँ, सतलुज, ब्यास, रावी, चनाब, झेलम, सरस्वती और इंडस, ये सात नदियां थी पंजाब की पहले समय में। उसके बाद बात आती है ग्रीक नेम, यानी कि ग्रीक नेम भी पूछा जाता है कि पंजाब का ग्रीक के समय में क्या नाम था, उसका आंसर होगा पेंटोपोटामिया। ये क्वेश्चन काफ़ी बारी आ चुका है, सो याद रखिए, मार्क करके रख लें आप इसको। ग्रीक नेम काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। पेंटोपोटामिया नाम है पंजाब का एज जब ग्रीक का राज था, पेंटोपोटामिया। उसके बाद बात आती है महाभारत के समय पे, यानी कि जब महाभारत चल रही थी उस समय पंजाब का क्या नाम था। उस समय पंजाब का जो नाम था वो था पंचनद। पंचनद नाम था जब महाभारत का समय था, याद रखिए पंचनद, यानी कि लैंड ऑफ फाइव रिवर्स, यानी कि जो दो रिवर्स थी उनको ये जो समय था वो कंसीडर नहीं करते थे। ये पांच रिवर हैं, सतलुज, ब्यास, रावी, चनाब और झेलम। ये जो इंडस रिवर है और एक है सरस्वती रिवर, उसको कंसीडर नहीं करते थे महाभारत के समय में, इसलिए इसको कहा जाता है पंचनद, पांच नदियों का प्रदेश। सतलुज, रावी, ब्यास, चिनाब और झेलम, ये हैं पांच नदियाँ जिसके नाम से बना पंचनद। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है ड्यूरिंग मुगल टाइम, यानी कि अकबर बाबर का समय था, तब उस समय पंजाब का जो नाम था वो था सूबा लाहौर। सूबा लाहौर था जब मुगल का टाइम था पंजाब में। उसके बाद बात आती है ब्रिटिशर्स। ब्रिटिशर्स के समय में पंजाब नाम था पंजाब। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है पंजाब वर्ड टेक फ्रॉम कौन सी लैंग्वेज। ये जो पंजाब भी लैंग्वेज है, यानी कि पंजाब जो वर्ड है ये हमने कौन सी लैंग्वेज से लिया है, उसका आंसर होगा पर्शियन लैंग्वेज। पर्शियन लैंग्वेज से लिया है हमने जो पंजाब वर्ड है। ये क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम में आ चुका है, सो याद रखिए। आपसे पूछा जाता है जो पंजाब वर्ड है ये हमने कौन सी लैंग्वेज में से लिया है, और आप, आपको ऑप्शन देते हैं पर्शियन, संस्कृत, हिंदी, पंजाबी, इस तरह के ऑप्शन दे देते हैं, तो आपने मार्क करना है पर्शियन लैंग्वेज। नेक्स्ट बात आती है फिफ्टी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन की, पचवंजा नंबर क्वेश्चन की, which is the only tehsil of Punjab has no any urban population. कौन सी ऐसी तहसील है जिसमें कोई भी अर्बन पॉपुलेशन नहीं है, यानी कि सब के सब रूरल हैं, कोई भी अर्बन पॉपुलेशन नहीं है। ये एकमात्र तहसील है पंजाब की, वो है खडूर साहिब। खडूर साहिब जो है ये एकमात्र तहसील है पंजाब की जिसमें कोई भी अर्बन पॉपुलेशन नहीं है, शहरी जो पॉपुलेशन है वो नहीं है। सो याद रखिए इसमें ओनली रूरल पॉपुलेशन है, याद रखिए ये भी। नेक्स्ट देखिए छपंजा number question, Punjab divide in how many state in एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ ऑन लिंगुअल बेसिस। जो पंजाब था वो एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को डिवाइड हुआ था कितनी स्टेट में? ये हुआ था तीन में। एक तो बना था पंजाब, उसके बाद हरियाणा बना था, उसके बाद हिमाचल प्रदेश बना था। यानी कि पंजाब जो है ये तीन स्टेट में बटा था। सबसे पहले मैं बता दूं ये पंजाब था मान लीजिए, इसके बाद इस वाला हिस्सा था जो ये हमने हिमाचल प्रदेश को दे दिया, उसके बाद ये वाला था ये हरियाणा ने ले लिया। जो बीच का बचता है हमारे पास ये है पंजाब। यानी कि लिंगुअल बेसिस के जो हरियाणा के लोग बोलते थे हिंदी बोलते थे, और जो पंजाब था इसमें पंजाबी बोली जाती थी, जो हिमाचल प्रदेश है इसमें दोनों दोनों बोली जाती हैं। इसलिए आपने याद रखना है पंजाब जो था वो तीन स्टेट में डिवाइड हुआ था, हरियाणा, पंजाब और हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सतवंजा number question, which commission recommends the recommends for dividing India states on lingual basis. कौन सा कमीशन है जिसने रिकमेंड किया था कि इंडिया की जो टोटल स्टेट्स हैं उनको लिंगुअल बेसिस पर डिवाइड कर देना चाहिए? ये था शाह कमीशन। शाह कमीशन था जिसके बेस पर हमने जो लिंगुअल बेसिस वाला कंसेप्ट है वो अडॉप्ट किया था। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिल्कुल आ सकता है आपके एग्जाम में, चाहे आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो पंजाब स्टेट का। नेक्स्ट देखिए पेप्सू। पेप्सू जो है ये कब फाउंड हुई थी? इसकी फुल फॉर्म है Patiala and East Punjab State Union. यहाँ मैंने लिख भी दी है Patiala and East Punjab State Union है पेप्सू की फुल फॉर्म। ये कब बना था? ये बना था 1948 में, 1948 में बना था जो पेप्सू एक ग्रुप बना था।
ये क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम में आ चुका है। आपसे पूछा जाता है कि जो पंजाब पेप्सू है ये कब मर्ज हुआ था पंजाब में, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। आपने ये याद रखना है, पेप्सू जो है ये बना था उन्नीस सौ अड़तालीस में। इसकी फुल फॉर्म भी याद रखनी है, Patiala and East Punjab State Union. उसके बाद बात की जाए जो पेप्सू है एक ग्रुप है, ये कितनी स्टेट्स का ग्रुप था? ये था आठ स्टेट्स। इसमें टोटल आठ स्टेट्स आती थी उस समय में जब पेप्सू एक ग्रुप था। ये थी पटियाला, नाभा, जींद, मलेरकोटला, फरीदकोट, कपूरथला, कलसिया, नालागढ़। मैं रिपीट कर देता हूँ, पटियाला, नाभा, जींद, मलेरकोटला, फरीदकोट, कपूरथला, कलसिया, नालागढ़। ये जो हैं ये आठ स्टेट्स थी जो पेप्सू के अंडर आती थी। आठ स्टेट्स एक ग्रुप था, यानी कि एक तरह की ऑर्गेनाइजेशन थी जो पेप्सू था, Patiala and East Punjab State Union, जैसे मैंने आपको फुल फॉर्म इसकी बताई थी ऊपर। नेक्स्ट देखिए, पेप्सू जो है ये पंजाब में कब मर्ज हुआ था? उसका आंसर होगा एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को जो पेप्सू है ऑर्गेनाइजेशन जो है जो है ये मर्ज हो, हो गया था। सारी जो स्टेट्स हैं, जैसे मैंने आपको ऊपर आठ स्टेट बताई हैं, सारी की सारी पंजाब में मर्ज हो गई थी एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। ये क्वेश्चन काफ़ी बारी आपने एग्जाम में देखा भी होगा, काफ़ी बारी रिपीट होता है ये क्वेश्चन, याद रखिए। अगर पूछा जाए टोटल एरिया जो है पेप्सू का वो कितने किलोमीटर का है, ये है छब्बीस हज़ार दो सौ आठ स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है जो टोटल एरिया है पेप्सू का, ये याद रखिए, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है सीएम ऑफ पेप्सू। जब पेप्सू एक आठ स्टेट्स का ग्रुप था उस समय जो सीएम थे पेप्सू के वो कौन थे? उसका आंसर होगा ज्ञान सिंह रोरेवाला। ज्ञान सिंह रोरेवाला जो हैं ये सीएम थे पेप्सू के जब एट स्टेट्स का ग्रुप था PEPSU, Patiala and East Punjab State Union. उसके बाद अगर बात करें हम इसके गवर्नर की, इसके गवर्नर थे यादविंदर सिंह और जो डेप्यूटी गवर्नर थे उनका नाम है जगजीत सिंह, जिसको हम उप राजमुख बोलते हैं। डेप्यूटी गवर्नर जो होता है इसको बोलते हैं राजमुख, वो थे यादविंदर सिंह और जो उप राजमुख थे वो थे जगजीत सिंह। नेक्स्ट बात आती है सिक्सटी थर्ड नंबर क्वेश्चन की, what is the capital of Punjab before independence? Independence के यानी कि आज़ादी से पहले पंजाब की जो कैपिटल थी वो क्या थी? उसका आंसर होगा लाहौर। लाहौर तो लाहौर जो थी ये थी पंजाब की कैपिटल इंडिपेंडेंस से पहले, यानी कि आज़ादी से पहले। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर साठ तक, ये कैपिटल थी शिमला। आपने ये क्वेश्चन देखा होगा जो पीएसपीसीएल का एग्जाम हुआ था दो हज़ार अठारह में हुआ था आई थिंक, क्लर्क लेवल का, एलडीसी का, उसमें ये क्वेश्चन आया था। उन्होंने पूछा था जो पंजाब की कैपिटल थी इंडिपेंडेंस के बाद वो कहाँ लाई गई थी? उसका आंसर होगा शिमला। और जो लाहौर वाली है ये क्वेश्चन आई थिंक जो लुधियाना का एग्जाम हुआ है उसमें क्वेश्चन पूछा गया था, याद रखिए ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं। उसके बाद अगर बात की जाए प्रेजेंट टाइम में वो है चंडीगढ़। अगर पूछा जाए कब आई थी चंडीगढ़ में, उसका आंसर होगा 1960 से लेकर ऑनवर्ड्स, यानी कि 1960 में आ गई थी चंडीगढ़ में पंजाब की जो कैपिटल थी, ये याद रखना है आपने। नेक्स्ट बात आती है सिक्सटी फोर्थ नंबर क्वेश्चन की, land of Punjab is fertile because it is a part of. जो लैंड है पंजाब की ये फर्टाइल है यानी कि उपजाऊ है, इसका क्या कारण है, इसका क्या रीज़न है? ये एक पार्ट है इंडो गंगेटिक प्लेन्स का, क्योंकि ये पार्ट है पंजाब की जो रीजन है ये एक पार्ट है इंडो गंगेटिक प्लेन्स का। याद रखिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंडो गंगेटिक प्लेन्स का पार्ट है, इसीलिए पंजाब की जो लैंड है वो है फर्टाइल उपजाऊ। नेक्स्ट बात आती है सिक्सटी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन की, which type of soil mostly found in Punjab. सबसे ज़्यादा सॉइल जो है पंजाब में कौन सी पाई जाती है? उसका आंसर होगा अलूवियल सॉइल। ये क्वेश्चन आपने एग्जाम में काफ़ी बार देखा होगा, अलूवियल सॉइल जो है ये सबसे ज़्यादा पाई जाती है पंजाब में, याद रखिए। नेक्स्ट बात आती है सिक्सटी सिक्स नंबर क्वेश्चन की, area between Beas and Ravi is called. जो ब्यास और रावी के बीच का इलाका है इसको क्या बोलते हैं हम? ब्यास और रावी के बीच का जो इलाका है इसको बोला जाता है बारी दोआब, यानी कि बी यहाँ से ले लिया हमने, यहाँ से हमने आर ए ले लिया, ये बन गया हमारा बारी दोआब। और इसको बोला जाता है माझा प्लेन, यानी कि इसका जो बिटवीन एरिया है ब्यास और रावी के बीच वो है माझा प्लेन्स। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आई थिंक जो सतलुज और ब्यास वाला था ये बरनाला का कोर्ट का एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था। सो याद रखिए जो ब्यास और रावी के बीच वाला इलाका है उसको बोलते हैं माझा प्लेन। इसमें टोटल चार जिले आते हैं, टोटल चार जिले आते हैं, कौन कौन से? पठानकोट, गुरदासपुर, अमृतसर, तरन तारन। पठानकोट, गुरदासपुर, अमृतसर, तरन तारन, ये चार जिले आते हैं माझा में। और जो माझा है इसको बोला जाता है heart of Punjab, heart of Punjab बोला जाता है माझा को, ये याद रखिए। नेक्स्ट बात आती है ब्यास और सतलुज के बीच के इलाके की। जो ब्यास और सतलुज के बीच का इलाका है इसको बोला जाता है दुआबा, दुआबा रीजन बोला जाता है जो ब्यास और सतलुज के बीच का इलाका है, और इसको बिस्ट दुआब भी बोलते हैं। जो यहाँ पर हमने यहाँ बी आई ले लिया और यहाँ से हमने एस टी ले लिया, ये बन गया बिस्ट दुआब। ऐसे आप याद रखिए, ये दुआबा रीजन बोलते हैं जो इसके बीच का इलाका है ब्यास और सतलुज के बीच का। इसमें भी टोटल चार जिले आते हैं, कौन कौन से आते हैं? कपूरथला, नवांशहर, होशियारपुर और जलंधर। मैं रिपीट कर देता हूँ, कपूरथला, नवांशहर, होशियारपुर और जलंधर, ये चार जिले आते हैं जो ब्यास और सतलुज में आते हैं, याद रखिए। नेक्स्ट बात आती है मालवा। जो मालवा है ये लार्जेस्ट इलाका है पंजाब में, ये आप सभी को पता ही होगा क्योंकि इसमें बारह जिले आते हैं पूरे, यानी कि कंप्लीट बारह जिले आते हैं इसमें। और जो दो जिले आते हैं वो हाफ आते हैं, यानी कि टू हाफ जिले आते हैं। कौन कौन से हैं? वो है संगरूर और पटियाला। यहाँ पर देखिए सतलुज और घग्गर, सतलुज और घग्गर के बीच का जो इलाका है उसको बोलते हैं मालवा। मालवा बोलते हैं जो सतलुज और घग्गर के बीच का इलाका है। इसमें टोटल बारह ज़िले आते हैं, यानी कि पूरे बारह ज़िले कंप्लीट आते हैं और दो आते हैं हाफ, दो हाफ ज़िले आते हैं, आधे ज़िले आते हैं। कौन कौन से हैं जो पूरे ज़िले हैं बारह? फिरोजपुर, फरीदकोट, फजिल्का, बठिंडा, बरनाला, मानसा, मोहाली, मोगा, रोपड़, फतेहगढ़ साहिब, लुधियाना, मुक्तसर। मैं रिपीट कर देता हूँ, फिरोजपुर, फरीदकोट, फजिल्का, बठिंडा, बरनाला, मानसा, मोगा, मोहाली, रोपड़, फतेहगढ़ साहिब, लुधियाना और मुक्तसर, ये हैं बारह जिले। और उसके बाद नेक्स्ट याद रखने हैं आपने जो दो आधे जिले आते हैं, हाफ डिस्ट्रिक्ट आते हैं, संगरूर और पटियाला। सुकरी संगरूर और पटियाला जो हैं ये आधे जिले आते हैं मालवा में, सतलुज और घग्गर के बीच का जो इलाका है, याद रखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए उनहत्तर number question, how many types of perennial rivers flow in Punjab. कितने रिवर रिवर जो हैं पेरिनियल रिवर्स हैं पंजाब में जो फ्लो करती हैं, उसका आंसर होगा तीन। तीन जो हैं ये पेरिनियल रिवर्स हैं यानी कि सदाबहार रिवर हैं, इसको आप याद रख सकते हो सदाबहार रिवर के साथ लिंक करके, यानी कि चाहे सीज़न हो यानी कि बारिश हो या ना हो, ये रिवर चलती रहती हैं, इसमें पानी ख़त्म नहीं होता है। ये कौन कौन सी हैं? सतलुज, ब्यास और रावी, ये हैं तीन रिवर जो पेरिनियल रिवर्स हैं। अगर पूछा जाए सीजनल रिवर कौन सा कौन सी है पंजाब में, उसका आंसर होगा घग्गर। घग्गर जो है ये सीजनल रिवर है पंजाब की, और जो पेरिनियल रिवर्स हैं जिसमें सारा साल पानी रहता है उसका आंसर होगा सतलुज, ब्यास और रावी। और सीजनल तो मैंने आपको बता ही दिया है। उसके बाद काफ़ी बारी पूछते हैं इनके जो ऋग्वैदिक पीरियड के नाम है और जो ग्रीक नेम है वो कौन कौन से हैं, सारे के सारे मैं आपको बता देता हूँ। जैसे मैंने आप एक क्वेश्चन टाइप किया है यहाँ पे, what is the name of Ravi in Rigvedic period. Rigvedic period के समय में जो रावी रिवर है इसका क्या नाम था, उसका आंसर होगा परुष्णी। परुष्णी जो है ये रावी नदी का नाम है जो ऋग्वैदिक समय का नाम है। उसके बाद मैंने सारी की सारी यहाँ पर लिख दी हैं, सारी की सारी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आती है इंडस रिवर। इंडस रिवर की जो ऋग्वैदिक नाम है वो है सिंधु रिवर। सिंधु रिवर कहा जाता था इंडस रिवर को, यानी कि इंडस रिवर को कहा जाता है सिंधु रिवर। नेक्स्ट बात आती है सरस्वती रिवर। सरस्वती रिवर को कहा जाता है सरस्वती रिवर, सरस्वती रिवर कहा जाता है सरस्वती रिवर को। उसके बाद नेक्स्ट आती है ब्यास रिवर। ब्यास रिवर को विपाश कहा जाता है ऋग्वैदिक समय में, और जो ग्रीक नेम है इसका वो है हैसीड्रोस। हैसीड्रोस है ब्यास रिवर का ग्रीक नेम। ये याद रखिए, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार एग्जाम में आ चुके हैं, हो सकता है आपके एग्जाम में कम से कम एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाए। उसके बाद बात आती है रावी रिवर की। रावी नदी का जो नाम है मैंने आपको ऊपर बताया, ये है परुष्णी। परुष्णी है ऋग्वैदिक के समय में नाम रावी का। उसके बाद नेक्स्ट देखिए ग्रीक नेम। ग्रीक नेम है हाइड्रोस। हाइड्रोस नाम है जो रावी रिवर का है ग्रीक के समय में। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है सतलुज। सतलुज का नाम था सतुत्री। सतुत्री जो नाम है ये है ऋग्वैदिक समय में सतलुज रिवर का। और जो ग्रीक नेम है वो है हाइपेसिस। हाइपेसिस है सतलुज रिवर का ग्रीक नेम। नेक्स्ट बात आती है झेलम। झेलम रिवर जो है ये काफ़ी बार एग्जाम में आ चुका है, झेलम रिवर वाला। ये है वितारता। वितारता रिवर जो है वो नाम है झेलम रिवर का, जो ऋग्वैदिक के समय था में था। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है ग्रीक के समय में झेलम नदी का नाम है हाइडेस्पस। हाइडेस्पस नाम है झेलम नदी का ग्रीक के समय में। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है चिनाब। चिनाब नदी का नाम था अश्किनी। अश्किनी जो है ये नाम है चिनाब रिवर का। उसके बाद घग्गर। घग्गर का तो आपने काफ़ी बार एग्जाम में देखा भी होगा क्वेश्चन। घग्गर वाला तो सुपर इंपॉर्टेंट है। घग्गर वाला याद रखिए, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन रिपीट होता है। घग्गर नदी का जो नाम है वो है दृशावती, दृषदवती, ये है नाम जो ऋग्वैदिक समय में नाम था घग्गर रिवर का। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिए। नेक्स्ट बात आती है जो सतलुज रिवर है ये कहाँ से ओरिजिनेट होती है? सतलुज नदी जो है पेरिनियल रिवर्स है एक पंजाब की, ये कहाँ से ओरिजिनेट होती है? ये होती है मानसरोवर लेक से। मानसरोवर लेक जो है ये तिब्बत में लोकेटेड है, तिब्बत में लोकेटेड है मानसरोवर लेक, वहाँ से ओरिजिनेट होती है जो सतलुज रिवर है। जब ये तिब्बत से ओरिजिनेट होती है उस समय इसको नाम दिया जाता है लंगछेम कंबाब। लंगछेम कंबाब नाम दिया जाता है जब तिब्बत से ओरिजिनेट होती है सतलुज रिवर, याद रखिए। और अगर बात की जाए पंजाब में एंटर की, यानी कि पंजाब में कहाँ से एंटर करती है, उसका आंसर होगा नंगल रोपड़। नंगल रोपड़ से एंटर करती है पंजाब में। उसके बाद नेक्स्ट आती है बात ब्यास से, यानी कि एक तरफ से तो आती है सतलुज रिवर, एक तरफ से आती है ब्यास रिवर। यहाँ पर ये दोनों रिवर्स मिलती हैं, उसको कहा जाता है पॉइंट को हरी के पतन। यहाँ पर जो दोनों रिवर मिलती हैं उसको बोलते हैं हरी के पतन, तरन तारण में लोकेटेड है। यहाँ पर सतलुज और ब्यास रिवर जो हैं ये आस आपस में कंबाइन हो जाती हैं और एक रिवर बना देती हैं। यहाँ बोलते हैं हरी के पतन जो लोकेटेड है तरन तारण में। नेक्स्ट बात आती है रावी चनेव चनाब एंड झेलम। ये जो दोनों रिवर हैं ये इनके साथ मिलती हैं, रावी चनाब और झेलम के साथ। कहाँ पर? मिथान पोर्ट पाकिस्तान में। ये ऐसे जाती जाती एक रिवर बनने के बाद ये पाकिस्तान की तरफ फ्लो कर जाती हैं। उसमें जो रावी चनाब और झेलम रिवर्स एक तरफ से आ रही होती हैं उनके साथ मिलती हैं, उस पॉइंट को बोलते हैं मिथान पोर्ट। मिथान पोर्ट है जहाँ पर ये पांच रिवर मिलती हैं। इसको पंचनद पॉइंट भी बोला जाता है क्योंकि पांच रिवर का फ्लो होता है यहाँ पे। जैसे देखिए रावी, चनाब और झेलम, ये तीन रिवर हो गई, ऊपर एक ब्यास और सतलुज, ये पांचों रिवर यहाँ पर कंबाइन हो जाती हैं और एक रिवर बन जाती है, इसीलिए इस पॉइंट को बोला जाता है पंचनद पॉइंट। नेक्स्ट बात आती है सतलुज जो है रिवर, ये अपना पानी जो है कहाँ पर गिरती है? ये अरेबियन सी में पानी गिरती है अपना सतलुज रिवर। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है Sutlej is called as backbone of Punjab. काफ़ी बार पूछते हैं कौन सी नदी है पंजाब की जिसको बैकबोन ऑफ पंजाब के नाम से जाना जाता है, उसका आंसर होगा सतलुज रिवर। सतलुज नदी को कहा जाता है बैकबोन ऑफ पंजाब। नेक्स्ट बात आती है सतलुज रिवर पंजाब के कितने जिलों से गुजरती है? ये है नौ जिले। आपको नाम याद रखने की जरूरत नहीं है, बस आप इतना याद रखिए, नौ जिलों से होके गुजरती है जो सतलुज रिवर है पंजाब के। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है लुधियाना और फिरोजपुर, ये दोनों जो हैं सिटी ये लोकेटेड हैं सतलुज रिवर के कंधे पे। ये भी याद रखिए, काफ़ी बारी पूछते हैं जो फिरोजपुर है ये कौन सी नदी के कंधे पर बसा हुआ है, उसका आंसर होगा सतलुज रिवर। नेक्स्ट बात आती है सतलुज रिवर जो है इस पर कौन सा डैम बना हुआ है, उसका आंसर होगा भाखड़ा नंगल डैम।
भाखड़ा नंगल डैम जो है ये सतलुज रिवर पर बना हुआ है। याद रखिए, ये क्वेश्चन तो बहुत बार आपने देखा भी होगा, काफ़ी बार रिपीट करते हैं। पूछते हैं आपसे जो भाखड़ा नंगल डैम है ये कौन सी रिवर पर बना हुआ है, उसका आंसर होगा सतलुज रिवर। नेक्स्ट बात आती है ब्यास रिवर की, यानी कि ब्यास रिवर जो है कहाँ से ओरिजिनेट होती है? ये ओरिजिनेट होती है ब्यास कुंड नियर रोहतांग पास। ब्यास कुंड नियर रोहतांग पास से ओरिजिनेट होती है जो ब्यास रिवर है, जो लोकेटेड है हिमाचल प्रदेश में। ये भी याद रखना है। आपसे पूछा जाता है जो ब्यास रिवर है कौन सी स्टेट से ओरिजिनेट होती है, उसका आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। उसके बाद ये पंजाब की तरफ फ्लो करती है और जो पंजाब का ज़िला आता है वो आता है होशियारपुर, जहाँ से ब्यास जो रिवर है ये पंजाब में एंटर करती है होशियारपुर से। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है ये कितने ज़िलों से होकर गुजरती है, उसका आंसर होगा छः ज़िले। छः ज़िलों से होकर गुजरती है पंजाब के जो ब्यास रिवर है। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है जो पोंग डैम है, जिसको महाराणा प्रताप डैम भी बोला जाता है। पोंग डैम चाहे बोला जाए पोंग डैम, चाहे बोला जाए महाराणा प्रताप डैम, क्योंकि एक ही डैम के ही दो नाम हैं, पोंग डैम और महाराणा प्रताप डैम। ये लोकेटेड है ब्यास रिवर के कंधे पे। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार रिपीट करते हैं पंजाब के एग्जाम्स में, सो याद रखिए पोंग डैम, महाराणा प्रताप डैम, ये रिवर है ब्यास रिवर पर बने हुए हैं ये डैम। उसके बाद अगर पूछा जाए ये जो डैम है महाराणा प्रताप डैम या फिर पोंग डैम, ये कौन से ज़िले में है, उसका आंसर होगा तलवारा जिला। तलवाला जिला जो है ये हिमाचल प्रदेश में लोकेटेड है, यहाँ पर ये डैम बना हुआ है, ये भी आप याद रख सकते हो। नेक्स्ट बात आती है रावी रिवर। रावी रिवर जो है ये कहाँ से स्टार्ट होती है, ओरिजिनेट कहाँ से होती है? रावी नदी। जो रावी नदी है ये ओरिजिनेट होती है रोहतांग पास से। रोहतांग पास से ओरिजिनेट होती है। जो कुल्लू की हिल्स हैं, यानी कि जो कुल्लू की पहाड़ियाँ हैं हिमाचल प्रदेश में, वहाँ पर एक रोहतांग पास है, वहाँ से ओरिजिनेट होती है रावी रिवर। उसके बाद नेक्स्ट बात की जाए अगर पंजाब की, पंजाब में कब एंटर होती है, कहाँ से, ये है चौंद विलेज। पंजाब में एक पठानकोट ज़िला है जिसमें एक विलेज है जिसका नाम है चौंद विलेज, वहाँ से एंटर होती है जो ये रिवर है जिसका नाम है रावी रिवर। ये पंजाब के टोटल तीन ज़िलों से होकर गुजरती है। नाम आपने याद नहीं, नहीं रखने हैं, बस आपने इतना याद रखना है पंजाब के टोटल तीन ज़िलों से पास होकर जाती है जो रावी रिवर है। जो रावी रिवर है ये चिनाब और झेलम के साथ मिलती है। कहाँ पर? सिंधु सराय। सिंधु सराय एक जगह है, यहाँ पर रावी रिवर जो है इसके साथ मिलती है चिनाब और झेलम के साथ, याद रखिए। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है रावी मीट इंडस। इंडस नदी के साथ रावी मिलती है कहाँ पर? मिथान पोर्ट पे। यहाँ पर मैंने आपको बताया था पांच रिवर मिलती हैं जिसको बोलते हैं मिथान पोर्ट या फिर पंचनद पॉइंट, वहाँ पर ये इंडस रिवर से मिलती है, याद रखिए। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है थीन डैम की। ये तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये तो क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हो चुका है। थीन डैम जो है जिसको महाराजा रणजीत सिंह डैम भी बोलते हैं, ये कौन सी नदी पर बना हुआ है? ये है रावी नदी। रावी नदी पर बना हुआ है जो थीन डैम है, इसको और नाम से भी जाना जाता है जिसका नाम है महाराजा रणजीत सिंह डैम। ये बने हुए हैं रावी नदी के किनारे। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिए।
नेक्स्ट बात आती है चौहत्तर नंबर क्वेश्चन की, घग्गर रिवर ओरिजिनेट्स फ्रॉम। जो घग्गर रिवर है, जो मैंने आपको एक सीजनल रिवर बताया, यानी कि जब मौसमी सीजन होता है उस समय ये रिवर फ्लो करती है। ये कहाँ से ओरिजिनेट होती है? ये होती है सराहा। सराहा प्लेस है सिरमौर में, जो लोकेटेड है हिमाचल प्रदेश में। सराहा सिरमौर हिमाचल प्रदेश से ओरिजिनेट होती है जो घग्गर रिवर है, जिसका मैंने नाम को एक बताया था आपको, जो नाम था आपका दृशावती ऋग्वैदिक के समय में, जैसा मैंने आपको ऊपर बताया था। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो भी याद रखिए। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है which river is also known as defunct Saraswati. कौन सी रिवर है जो डिफंक्ट सरस्वती के नाम से भी जानी जाती है? वो है घग्गर रिवर, क्योंकि जो घग्गर रिवर है ये हनुमानगढ़ के पास जाती है राजस्थान में, वहाँ पर ये जाकर एक्सटिंक्ट हो जाती है, एक्सटिंक्ट हो जाती है जो ये रिवर है घग्गर रिवर, इसलिए इसको बोला जाता है डिफंक्ट सरस्वती, इसीलिए बोला जाता है डिफंक्ट सरस्वती। इसीलिए आपने याद रखना है घग्गर रिवर को बोला जाता है डिफंक्ट सरस्वती। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार एग्जाम में आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए छिहत्तर number question, how many wild life sanctuaries located in Punjab. Punjab में टोटल कितनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज लोकेटेड हैं? पंजाब में total wild life sanctuaries located हैं तेरह, thirteenth wild life sanctuary located है पंजाब में, याद रखिए। ये तो आपको याद रखने ही पड़ेंगे क्योंकि काफ़ी बार एग्जाम में पूछते हैं। सो मैं सारे के सारे आपको बता देता हूँ। हरी के पतन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जो हरी के पतन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये कौन से जिले में है पंजाब के? वो है तरन तारण, तरन तारण जिले में है हरी के पतन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है तखनी रहमपुर, तखनी रहमपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है ये होशियारपुर में लोकेटेड है। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है कथलौर खुशीलियन, कथलौर खुशीलियन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है ये पठानकोट में लोकेटेड है। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है झज्जर बशोली, झज्जर बशोली जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये रोपड़ में लोकेटेड है। उसके बाद नेक्स्ट आता है नंगल, नंगल जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये है रोपड़ में। उसके बाद नेक्स्ट आती है संगरूर, संगरूर में जो एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आती है जिसका नाम है Ashwan wild life sanctuary, Ashwan wild life sanctuary जो है ये संगरूर में लोकेटेड है। उसके बाद नेक्स्ट आती है बीर गुरदयालपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। वैसे तो आपको ये सारी याद रखने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये सारी की सारी जो हैं ये पटियाला ज़िले में पड़ती हैं, आपसे ज़िला ही पूछा जाता है, इसलिए आपको जगह का नाम याद रखना की ज़रूरत नहीं है। बट अगर आप अपनी जीके के लिए याद रखना चाहो तो रख सकते हो। मैं सारे के सारे आपको बता ही देता हूँ। बीर बीर गुरदयालपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये पटियाला में है, समाना रोड पे, समाना रोड पे पटियाला में लोकेटेड है जो बीर गुरदयालपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है बीड़ मोती बाग, बीड़ मोती बाग जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये पटियाला डकाला रोड पर है, पटियाला डकाला रोड पर है बीड़ मोती बाग। नेक्स्ट आती है बीड़ पुनरहेड़ी, बीड़ पुनरहेड़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है ये पटियाला देवीगढ़ रोड पे है, पटियाला देवीगढ़ रोड पे है जो बीड़ पुनरहेड़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। नेक्स्ट आती है बीड़ महसवाला, बीड़ महसवाला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है ये पटियाला नाभा रोड पे है। उसके बाद बीड़ दोसांझ, बीड़ दोसांझ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है ये पटियाला जोड़ेपुल रोड पर है। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है टवैथ बीड़ पातसों वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये है पटियाला, पटियाला रोड पे, ये पटियाला में लोकेटेड है ट्वेल्थ बीड़ पातसों। सबसे ज़्यादा है इसमें वो है अबोहर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या फिर ब्लैक बक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। काफ़ी बारी पूछा जा चुका है ये क्वेश्चन, आपने ये क्वेश्चन देखा भी होगा अपने एग्जाम में, अबोहर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या फिर ब्लैक बक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये कहाँ पर लोकेटेड है? ये लोकेटेड है फाजिल्का में। ये तो आपको बिल्कुल नहीं भूलना है, ये क्वेश्चन तो मेरे हिसाब से दस बार रिपीट हो चुका है पंजाब के वेरियस एग्जाम में। काफ़ी बार पूछते हैं जो अबोहर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो कहाँ पर लोकेटेड है, तो आपने वो भी मार्क करना है फाजिल्का। अगर पूछा जाए ब्लैक बक, उसका भी आंसर होगा फाजिल्का, क्योंकि अबोहर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को ही नाम दिया जाता है ब्लैक बक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, इसलिए आपको कंफ्यूज नहीं होना है। फाजिल्का में लोकेटेड है ये दोनों वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, एक ही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के दो नाम हैं। नेक्स्ट बात आती है सतहत्तर नंबर क्वेश्चन की, सेवेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन की, how many national parks in Punjab. Punjab में टोटल कितने नेशनल पार्क हैं? वो हैं पाँच। ये छोटे लेवल के नेशनल पार्क हैं, इनको नेशनल पार्क का दर्जा नहीं दिया गया है। ये छोटे लेवल के स्टेट लेवल के पार्क हैं पंजाब में। कौन कौन से हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। मोहिंदर रोहेरी जू, मोहिंदर रोहेरी जू और लायन सफारी। ये काफ़ी बारी पूछ लेते हैं मोहिंदर रोहेरी जू, काफ़ी बारी पूछते हैं लायन सफारी, इसलिए आपको कन्फ्यूज़ नहीं होना है। ये हैं जीरकपुर में, जीरकपुर में लोकेटेड है मोहिंदर रोहेरी जू और लायन सफारी। नेक्स्ट आता है लुधियाना जू, लुधियाना जू और टाइगर सफारी, ये लोकेटेड है लुधियाना में। काफ़ी बारी पूछते हैं टाइगर सफारी कहाँ पर लोकेटेड है, उसका आंसर होगा लुधियाना। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है डियर पार्क, यानी कि हिरनों का जो पार्क है वो कहाँ पर लोकेटेड है, वो लोकेटेड है लुधियाना में। ये एक यहाँ पर एक विलेज है जहाँ पर लोकेटेड है ये नीलों, नीलों जो विलेज है यहाँ पर लोकेटेड है, जो डियर पार्क है विलेज है नीलो, लुधियाना में लोकेटेड है डियर पार्क। नेक्स्ट बात आती है deer park Moti Bagh. Deer park हिरनों का जो मोती बाग में पार्क है वो कहाँ है? ये है पटियाला में, पटियाला में लोकेटेड है जो डियर पार्क मोती बाग है। नेक्स्ट बात आती है डियर पार्क बिरतलाब। बिरतलाब जो है ये बठिंडा में है। पी, जो एग्ज़ाम हुआ था पंजाब का आई थिंक 2017 में हुआ था, जो PCS का एग्ज़ाम हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। आप सभी ने ये क्वेश्चन एग्ज़ाम में देखा भी होगा। उन्होंने पूछा था जो बिरतलाब डियर पार्क है ये कौन से ज़िले में लोकेटेड है पंजाब के, उसका आंसर था बठिंडा। बठिंडा में लोकेटेड है जो डियर पार्क बिरतलाब है। नेक्स्ट बात आती है रखसराय अमंत खान कंजर्वेशन रिजर्व, ये कहाँ पर लोकेटेड है, कौन से ज़िले में लोकेटेड है पंजाब के? ये है तरन तारण। क्योंकि पंजाब में एक को एक जो है वो है conservation reserve, conservation reserve Punjab में एक है, उसका आंसर होगा रखसराय अमंत खान कंजर्वेशन रिजर्व। ये कौन से ज़िले में है पंजाब के, उसका आंसर होगा तरन तारण। तरन तारण में लोकेटेड है जो रखसराय अमंत खान कंजर्वेशन रिजर्व है, तरन तारण में लोकेटेड है पंजाब के ज़िले में। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार एग्जाम में रिपीट हो चुका है। नेक्स्ट बात आती है कम्युनिटी रिजर्व की। पंजाब में टोटल कितने कम्युनिटी रिजर्व हैं, उसका आंसर होगा दो। पंजाब में टोटल दो कम्युनिटी रिजर्व हैं, कौन कौन से हैं? केशोपुर चंद कम्युनिटी रिजर्व, उसके बाद नेक्स्ट आता है ललवान, ललवान और केशोपुर चंद कम्युनिटी रिजर्व, ये कश्योपुर वाला जो है ये है गुरदासपुर में, और जो ललवान वाला है ये है होशियारपुर में। केशोपुर चंद जो वाला है ये है गुरदासपुर में, और जो ललवान है ये होशियारपुर में है। इसको आप कैसे याद करोगे, इसको मैं आपको बताता हूँ कैसे याद रखना है। सबसे पहले आता है जे, आप जो ए बी सी डी होती है उसको याद रखना है। जे सब, उसके बाद आता है जे के बाद एल के, उसके बाद नेक्स्ट आता है एल, यानी कि सबसे पहले क्या आएगा, के आएगा, के से बन गया हमारा केशवपुर चंद। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है एल की, एल से हमारा बनेगा ललवान, के एल हो गया। उसके बाद ये जो देखिए ये भी लाइन वाइज बने हुए हैं जी और एच, यानी कि जी से बन गया हमारा गुरदासपुर, उसके बाद एच से बन गया हमारा होशियारपुर। ऐसे आप लिंक करके याद रखिए, आपको ज़िंदगी भर इस तरह की जीके नहीं भूलेगी। नेक्स्ट बात आती है जो वेटलैंड हैं पंजाब में इंटरनेशनल लेवल की, वो कितनी है, how many international wetlands in Punjab. Punjab में टोटल वेटलैंड्स जो हैं इंटरनेशनल वो हैं तीन, तीन वेटलैंड हैं पंजाब में जो इंटरनेशनल लेवल की हैं। वैसे तो काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा वेटलैंड्स हैं पंजाब में, बट इन्होंने पूछा है इंटरनेशनल वेटलैंड। इंटरनेशनल वेटलैंड्स वो होती हैं, एक साइट होती है जिसका नाम है रामसर साइट। ये जिसको भी डिक्लेयर कर देती है, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, ये जिसको भी ऑर्गेनाइजेशन जो है डिक्लेयर कर देती है इंटरनेशनल वेटलैंड, उसको इंटरनेशनल वेटलैंड का दर्जा मिल जाता है इस ऑर्गेनाइजेशन के डिक्लेयर करने के बाद। इसने पंजाब की टोटल तीन जो वेटलैंड्स हैं उनको डिक्लेयर किया हुआ है इंटरनेशनल वेटलैंड। वो मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन सी हैं। सबसे पहले आती है हरिके पतन वेटलैंड। हरिके पतन वेटलैंड जो है ये ब्यास और सतलुज नदी के किनारे पर है। आपसे पूछा जाता है जो हरिके वेटलैंड है ये कौन सी नदी पर लोकेटेड है, ये है ब्यास और सतलुज। ये एक तरह का दलदली इलाका होता है, जैसे एक नदी होती है, जैसे यहाँ पर नदी मान लीजिए, यहाँ पर जो इलाका होगा और जो यहाँ पर इलाका होगा ये थोड़ा थोड़ा दलदली इलाका होगा, इसको बोलते हैं वेटलैंड। इसी इसीलिए इसको नाम दिया जाता है वेटलैंड। और हरिके पतन वेटलैंड जो है ये कौन से ज़िले में है पंजाब के, ये है तरन तारण ज़िले में वेटलैंड, आपने याद रखना है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। उसके बाद अगर पूछा जाए इसको रामसर जो साइट है इसने कब डिक्लेयर किया था, ये तीन टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो वेटलैंड से हैं। सबसे पहले तो जो आ, किसी वेटलैंड का नाम दे देंगे आपको, पूछेंगे कौन सी नदी के किनारे पर है, उसका आपने याद रखना है ब्यास और सतलुज। उसके बाद पूछते हैं कौन से ज़िले में है, उसका आंसर होगा तरन तारण। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है ये कब एग्जिस्टेंस में आई थी, यानी कि कब बनी थी ये, ये बनी थी उन्नीस सौ बवंजा में। और जो रामसर साइट है इसने कब इसको डिक्लेयर किया था, उसका आंसर होगा 1990। 1990 में इसको रामसर साइट ने as a international wetland declare किया था और जो एग्जिस्टेंस मानी जाती है वो मानी जाती है उन्नीस सौ बवंजा में इसकी। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है कांजली। कांजली वेटलैंड जो है ये ब्यास और सतलुज रवि रिवर के किनारे पर है। जैसे मैंने यहाँ पर बताया, यहाँ पर आपको ब्यास और सतलुज मैंने जैसे ये बताया है, ये है ओनली ब्यास, यहाँ पर गलती से सतलुज भी लिखा गया है, रिपीट हो गया है। यहाँ पर आपने याद रखना है जो कांजली वेटलैंड है ये ओनली ब्यास नदी के किनारे है, याद रखिए। ये जिला है कपूरथला, कपूरथला जिले में लोकेटेड है जो कांजली वेटलैंड है। इसको आप याद कैसे रखोगे, ये देखिए कांजली, कांजली जो है ये के से स्टार्ट होता है, जो कपूरथला है ये अगेन के से स्टार्ट होता है। ऐसे आप लिंक करके याद रखिए, आपको ज़िंदगी भर नहीं भूलेगा। जो कांजली वेटलैंड है ये ब्यास नदी के किनारे है और जो लोकेटेड है ये, ये लोकेटेड है कपूरथला में। उसके बाद अगर पूछा जाए इसकी जो एग्जिस्टेंस है वो कब से मानी जाती है, उसका आंसर होगा 1970। 1970 में इसकी एग्जिस्टेंस मानी जाती है। और जो रामसर साइट है जिसने इसको डिक्लेयर किया था इंटरनेशनल वेटलैंड, वो किया था 2002 में। 2002 में डिक्लेयर किया था रामसर साइट ने इसको एक इंटरनेशनल वेटलैंड, याद रखिए ये भी। नेक्स्ट बात आती है रोपड़ वेटलैंड की। रोपड़ वेटलैंड जो है ये लोकेटेड है आ, सतलुज नदी के किनारे, सतलुज नदी के किनारे लोकेटेड है जो रोपड़ वेटलैंड है। इसको आप कैसे याद रखोगे, ये आर है, ये है एस से स्टार्ट होती है, यानी कि आर के बाद क्या आता है, एस आता है। ऐसे आप लिंक करके याद रखिए, आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगा। क्योंकि मेरा इस वीडियो का मोटिव ये है कि आपको सारी की सारी जो जीके है वो आपको उंगली पर याद करवानी है, यानी कि सारी की सारी जीके बिल्कुल आपको ईजी तरीके से याद करवानी है, ताकि आपको ज़िंदगी भर ना भूले पंजाब की जीके। क्योंकि चार पांच क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो पंजाब के स्टेट लेवल के एग्जाम होते हैं। रोपड़ वेटलैंड जो है ये लोकेटेड है सतलुज रिवर के नदी नदी के किनारे पे, और जो लोकेटेड है ये लोकेटेड है रोपड़ ज़िले में। उसके बाद अगर बात की जाए इसकी एग्जिस्टेंस की, वो मानी जाती है अठारह सौ सतासी में। अठारह सौ सतासी में इसकी एग्जिस्टेंस मानी जाती है। 2002 में इसको एक इंटरनेशनल वेटलैंड का दर्जा दिया गया था, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट बात आती है history ऑफ सिख गुरुज़। मैं आपको बता दूं जो सिख गुरुज़ हैं उनके बारे में मैं आपको history करवाने जा रहा हूं, क्योंकि इसमें से कम से कम एवरी एग्ज़ाम में दो क्वेश्चन ज़रूर आते हैं। ये जो सिखों की गुरुओं की जो history है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पंजाब के जो लोकल एग्ज़ाम होते हैं, क्योंकि अगर मैं ऑब्जेक्टिव टाइप के इस तरह के क्वेश्चन बनाता तो ये जो सिखों की history है इसमें कम से कम 200 से 300 क्वेश्चन बन जाते। इसलिए मैंने इसको एज आ थ्योरी आपको अटैम्प्ट करवाना चाहा है, क्योंकि आपको हर एक चीज़ बता दूंगा जो कि गुरुओं के लिए इम्पोर्टेंट है। सो अब हम स्टार्ट करते हैं जो सिखिज़्म की जो history है उसको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आते हैं गुरु नानक देव जी। गुरु नानक देव जी जो हैं ये फर्स्ट गुरु हैं सिखों के। सबसे पहले तो आपने यही याद रखना है, यही क्वेश्चन पूछा जाता है जो फर्स्ट गुरु हैं सिखों के उनका क्या नाम है, उनका नाम है गुरु नानक देव जी। उसके बाद ये हैं फाउंडर ऑफ सिख रिलीजन, क्योंकि यहाँ से सिखिज़्म की शुरुआत हुई थी इसलिए माना जाता है गुरु नानक देव जी को फाउंडर ऑफ सिख रिलीजन, ये भी आपने याद रखना है। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है बॉर्न, यानी कि ये आई गुरु नानक देव जी का बर्थ हुआ था चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में। चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में गुरु नानक देव जी जो हैं इनका बर्थ हुआ था ननकाना साहिब पाकिस्तान में। ननकाना साहिब पाकिस्तान में बर्थ हुआ था चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में गुरु नानक देव जी का। उसके बाद बात आती है फादर की, यानी कि गुरु नानक देव जी के फादर का क्या नाम है? मेहता कालू। माता का नाम तृप्ता देवी और वाइफ का नाम है वो है सुलक्षणी देवी। ये याद रखने हैं आपने। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है टू सन्स। दो सन थे इनको गुरु नानक देव जी के, उनका नाम है लक्ष्मी चंद, श्री चंद। लक्ष्मी चंद और श्री चंद, ये दोनों सन्स थे गुरु नानक देव जी के। उसके बाद ये जो रचनावा वाला कंसेप्ट है ये तो आपने बिल्कुल याद रखना है। जो P S P P S C का कोऑपरेटिव का कोऑपरेटिव इंस्पेक्टर का पेपर हुआ था उसमें इसमें से दो क्वेश्चन पूछे गए थे। सारे के सारे मैं आपको बता देता हूँ। जो रचनावा होती हैं यानी कि बुक्स होती हैं वेरियस गुरुज़ के द्वारा जो लिखी जाती हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, इसलिए मैं आपको सारी की सारी जो इंपॉर्टेंट है आज तक के इतिहास में पूछी गई हैं हर एक एग्ज़ाम में, उनमें से ही आपको बता रहा हूँ। रचनावा आपने याद रखनी है। जपुजी साहिब, रामकाली, कीर्तन सोहियाला, दक्षिणी ओमकार मल्हार, माझी दी वार, वारा माँ, माझी दी वार, आसां दी वार, सिद्ध गोष्ठ। मैं रिपीट कर देता हूँ रचनावाज ऑफ गुरु नानक देव जी। जपुजी साहिब, रामकाली, कीर्तन सोहियाला, दक्षिणी ओमकार, बारह माह, मलवार, माझी दी वार, आसां दी वार और सिद्ध गोष्ठ। ये सारी जो हैं ये हैं रचनावा ऑफ गुरु नानक देव जी। बुक्स हैं ये गुरु नानक देव जी के द्वारा जो लिखी गई थी। उसके बाद बात आती है टेक टीचिंग, यानी कि जो कंसेप्ट दिए थे इन्होंने वो क्या दिए थे, यानी कि टीचिंग क्या दी थी इन्होंने। इन्होंने दी थी नाम जपना, कीर्तन करना, वंड छकना। नाम जपना, कीर्तन करना, वंड छकना, ये हैं टीचिंग्स ऑफ गुरु नानक देव जी। आपसे पूछा जाता है कौन सा ऑप्शन है जो टीचिंग नहीं है गुरु नानक देव जी की, तो आपने याद रखना है नाम जपना, कीर्तन करना और वंड छकना, ये तीनों हैं गुरु नानक देव जी की जो टीचिंग है। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है सिटी फाउंडेड की। हर एक गुरु ने एक ना एक सिटी फाउंड की है, वो आपके लिए सुपर इंपॉर्टेंट है। गुरु नानक देव जी जो हैं ये पाकिस्तान में एक सिटी फाउंड की थी इन्होंने, कौन सी? करतारपुर। करतारपुर सिटी है जो पाकिस्तान में, इस सिटी को फाउंड किया था गुरु नानक देव जी ने। इसके बाद नेक्स्ट बात आती है टू कंपेनियंस, यानी कि दो साथी थे इनके गुरु नानक देव जी के, उनके नाम है भाई मर्दाना जी और भाई बाला जी। भाई मर्दाना जी और भाई बाला जी ये दो साथी थे गुरु नानक देव जी के। इन्होंने नौ सौ चौहत्तर शब्द लिखे थे। काफ़ी बार पूछते हैं गुरु नानक देव जी ने कितने शब्द लिखे थे, उसका आंसर होगा नौ सौ चौहत्तर शब्द। उसके बाद बात आती है मुगल रूलर्स। जो मुगल रूलर्स थे इनके समय में, यानी कि सबसे पहले मैंने यहाँ पर आपको बताया चौदह सौ उनहत्तर में इनका जन्म हुआ था और इनकी जो डेथ हुई थी या फिर आप कह सकते हो ज्योति जोत समाये थे इन्होंने, वो समाये थे पंद्रह में। यानी कि इस समय में जो मुगल रूलर्स थे वो कौन कौन से थे, उनका नाम होगा बहलोल लोधी, सिकंदर लोधी, इब्राहिम लोधी, बाबर एंड हुमायूं। ये सारे जो हैं ये मुगल रूलर्स थे गुरु नानक देव जी के समय पे। बहलोल लोधी, सिकंदर, इब्राहिम लोधी, बाबर एंड हुमायूं, ये सारे क्या थे, मुगल थे। उसके बाद काफ़ी बार एग्जाम में ये क्वेश्चन आपने देखा भी होगा, लंगर सिस्टम वाला। लंगर सिस्टम वाला क्वेश्चन है, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। गुरु नानक देव जी ने स्टार्ट किया था जो लंगर सिस्टम है। आपसे पूछा जाता है जो लंगर प्रथा है किस गुरु ने स्टार्ट की थी, उसका आंसर होगा गुरु नानक देव जी। काफ़ी स्टूडेंट यहाँ पर कंफ्यूज होंगे गुरु अंगद देव जी में। गुरु अंगद देव जी ने इसको प्रमोट किया था लंगर प्रथा को, बट माना जाता है कि गुरु नानक देव जी ने इस प्रथा को स्टार्ट किया था। इन्होंने यही पूछा है कि किस, आपसे पूछते हैं किस गुरु ने इस लंगर प्रथा को स्टार्ट किया था, ना कि प्रमोट किया था। प्रमोट किया था उसका तो आंसर आएगा गुरु अंगद देव जी, बट अगर पूछा जाए स्टार्ट, उसका आंसर होगा गुरु नानक देव जी, क्योंकि माना जाता है जब गुरु नानक देव जी ने बीस रुपये दिए थे साधुओं को खाने खाने के लिए, भोजन करने के लिए, उस समय से ये मानी जाती है कि गुरु नानक देव जी ने उस समय ही लंगर प्रथा की शुरुआत कर दी थी। ये याद रखिए आप, बीस रुपये दिए थे जब साधुओं को भोजन करने के लिए, उस समय ही माना जाता है कि लंगर प्रथा की जो नींव है वो रखी गई थी। और जो गुरु अंगद देव जी हैं इनको, इन्होंने इसको प्रमोट किया था, क्योंकि इनके जो फादर हैं गुरु नानक देव जी के, जिनका नाम मैंने आपको ऊपर बताया मेहता कालू, इन्होंने इनको बीस रुपये दिए थे कि आप कोई बिजनेस कीजिए, आप इससे इसके साथ प्रॉफिट ला के मुझे दीजिए, बट इन्होंने उसके साथ कोई बिजनेस नहीं किया। इन्होंने क्या किया, साधुओं को भोजन करा दिया जो भूखे थे। इसीलिए तब से माना जाता है कि श्री गुरु नानक देव जी ने इस प्रथा को स्टार्ट कर दिया था, याद रखना है आपने। नेक्स्ट बात आती है गुरु अंगद देव जी। गुरु अंगद देव जी का जो बर्थ हुआ था वो हुआ था पंद्रह सौ चार में। ये हैं सेकंड सिख गुरु और मोडी ऑफ गुरमुखी स्क्रिप्ट, ये भी आपने याद रखना है। आपसे काफ़ी बारी आपने क्वेश्चन देखा भी होगा, मोडी ऑफ गुरमुखी स्क्रिप्ट किसे कहा जाता है, उसका आंसर होगा गुरु अंगद देव जी। गुरु अंगद देव जी को कहा जाता है मोडी ऑफ गुरमुखी स्क्रिप्ट। उसके बाद बात की जाए अगर बर्थ की, इनका बर्थ हुआ था मट्टे दी सराय मुक्तसर। मुक्तसर में एक प्लेस था उस समय में, कौन सा, मट्टे दी सराय। पंद्रह सौ चार में इनका बर्थ हुआ था मट्टे दी सराय मुक्तसर पे। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है फादर की। इनके फादर का नाम है फेरोमल, मदर का नाम है दया देवी। उसके बाद गुरु गद्दी इनको मिली थी पंद्रह सौ उनतालीस में, क्योंकि इन्होंने करतारपुर साहिब में ज्योति ज्योत समाये थे जो गुरु नानक देव जी हैं पंद्रह सौ उनतालीस में। उसके बाद इनको गुरु गद्दी मिली थी जो गुरु अंगद देव जी हैं, जो सेकंड सिख के गुरु बने थे, सेकंड सिखों के गुरु बने थे पंद्रह सौ उनतालीस में इनको गुरु गद्दी मिली थी। इनकी जो वाइफ का नाम है वो है बीबी खीवी जी, यानी कि इनकी पत्नी का नाम था बीबी खीवी जी। इनकी टू डॉटर्स थी, यानी कि दो पुत्रियां थी, अमरो और अनोखी। अमरो और अनोखी थी इनकी दो पुत्रियां। उसके बाद इनके दो सन भी थे जिनके नाम थे दस्सू और दत्तू। दस्सू और दत्तू ये दो सन के नाम थे जो गुरु अंगद देव जी के दो सन थे।
उसके बाद बात बात करते हैं बायोग्राफी ऑफ गुरु नानक देव जी। माना जाता है कि जो गुरु नानक देव जी की जो बायोग्राफी है जिसका नाम है भाई बाले वाली जन्म सखी, इसको लिखा था गुरु अंगद देव जी ने। ये आपने याद रखना है। ये क्वेश्चन काफ़ी एग्जाम में रिपीट हो चुका है पंजाब के वेरियस एग्जाम में। आपसे पूछा जाता है भाई बाले वाली जन्म सखी बुक को किसने लिखा है, उसका आंसर होगा गुरु अंगद देव जी। ये गुरु नानक देव जी की बायोग्राफी है। बायोग्राफी यानी कि अगर किसी बायो किसी पर्सन के बारे में कोई और लिखता है उसको बोलते हैं बायोग्राफी। जो पर्सन होता है खुद के बारे में लिखता है उसको बोलते हैं ऑटोबायोग्राफी। ये थी बायोग्राफी गुरु नानक देव जी की, जिसको लिखा था गुरु अंगद देव जी ने। नेक्स्ट बात आती है मुगल रूलर्स, यानी कि इनके समय में कौन से मुगल रूलर्स थे। शेर शाह सूरी, असलाम शाह सूरी, उसके बाद हुमायूं, ये तीन मुगल रूलर्स थे गुरु अंगद देव जी के समय पे। इन्होंने एक सिटी फाउंड किया था जिसका नाम है खडूर साहिब। खडूर साहिब जो है ये सिटी था जो इन्होंने फाउंड किया था। और, और उसके बाद बात आती है ज्योति जोत की। इन्होंने ज्योति जोत समाये थे पंद्रह सौ बवंजा में। पंद्रह सौ बवंजा में खडूर साहिब में इन्होंने ज्योति जोत समाये थे। काफ़ी बारी आप देखोगे जो सिख गुरु जिस भी सिटी को फाउंड करते हैं उसी में ज्योति जोत समाते हैं। ऐसे भी आप लिंक करके याद रख सकते हो। जो इनका ज्योति जोत वाला प्लेस है वो है खडूर साहिब, जिस सिटी को इनको इन्होंने फाउंड किया था पंद्रह सौ बवंजा में इन्होंने ज्योति जोत समाये थे। ये आपने याद रखना है। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है गुरु अमरदास जी की। गुरु अमरदास जी जो हैं वो हैं सिखों के तीसरे गुरु, थर्ड गुरु हैं सिखों के। काफ़ी बारी पूछते हैं सिखों के कौन से गुरु हैं जिन्होंने सबसे ज़्यादा लंबा जीवन बिताया है, उसका आंसर होगा गुरु अमरदास जी ने। गुरु अमरदास जी ने सबसे ज़्यादा लंबा जो समय है वो बिताया है अपने जीवन काल का। जैसे देखिए यहाँ पर बॉर्न हुए ये चौदह सौ उनासी ईस्वी में और इनको गद्दी मिली थी पंद्रह सौ बवंजा में, और जो इनकी ज्योति ज्योत का समय है वो है पंद्रह सौ चौहत्तर, यानी कि अप्रॉक्सीमेटली पचानवे साल, 95 ईयर्स का इनका जो कार्यकाल था वो था। एक मैं चीज़ आपको यहाँ पर और बता दूँ, जो गुरु अंगद देव जी हैं इन्होंने एक सिस्टम स्टार्ट किया था जिसका नाम है अखाड़ा सिस्टम। ये भी काफ़ी बारी पूछते हैं, अखाड़ा सिस्टम भी काफ़ी बारी पूछते हैं, मैं यहाँ पर लिख नहीं पाया, आप याद रखिए जो अखाड़ा सिस्टम है इसको भी इंट्रोड्यूस किया था गुरु अंगद देव जी ने। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है गुरु अमरदास जी। जैसे मैंने आपको बताया पचानवे साल इनकी लाइफ बिताए थे, इन्होंने जीवन के व्यतीत किए थे। इनका जो फादर का नाम था वो था तेज़ पान भल्ला। तेज़ पान भल्ला जो है इनके फादर का नाम था। इनकी मदर का नाम था सुलक्षणी देवी। उसके बाद इनकी वाइफ का नाम था मनसा देवी। मनसा देवी था इनकी वाइफ का नाम। इनकी टू डॉटर्स थी जिनके नाम है बीबी भानी जी, बीबी दानी जी। बीबी भानी जी और बीबी दानी जी, ये दो डॉटर्स हैं यानी कि पुत्रियां हैं गुरु अमरदास जी की। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है दो सन्स की, यानी कि दो पुत्रों की। ये है मोहर मोहन। मोहर मोहन जो हैं ये दो पुत्र हैं गुरु अमरदास जी के। इनको गुरु गद्दी मिली थी पंद्रह सौ बवंजा में, जब गुरु अंगद देव जी ने अपने ज्योति जोत समाये थे तभी इनको गुरु गद्दी मिली थी पंद्रह सौ बवंजा ईस्वी में। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है रचनामा। जैसा मैंने आपको फर्स्ट गुरु के लिए बताया था कि रचनामा हर एक गुरु की काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
इसमें भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो ये रचनावा हैं, ये है आनंद साहिब और आनंद कारज। आनंद साहिब और आनंद कारज जो हैं ये दो रचनावा हैं गुरु अमरदास जी की, जिन्होंने लॉन्गेस्ट लाइफ व्यतीत की है, ये भी याद रखिए। इन्होंने एक सिटी फाउंड की थी जिसका नाम है गोइंदवाल। गोइंदवाल सिटी है, पूछते हैं किसने फाउंड की थी, उसका आंसर होगा गुरु अमरदास जी। नेक्स्ट बात आती है लंगर सिस्टम की। जैसा मैंने गुरु नानक देव जी के बारे में आपको बताया कि लंगर सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया था, यानी कि स्टार्ट किया था गुरु गुरु नानक देव जी ने, फर्स्ट गुरु थे जो सिखों के, इन्होंने एक्सटेंड किया था इस लंगर सिस्टम को, यानी कि इसको प्रमोट किया था गुरु अमरदास जी ने संगत एंड पंगत, यानी कि लाइन में बिठा के इन्होंने स्टार्ट किया था कि लाइन में आप संगत में और पंगत के साथ आप भोजन कीजिए। लंगर प्रथा को प्रमोट किया था, एक्सटेंड किया था गुरु अमरदास जी ने। ऐसे आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कौन से गुरु थे जिन्होंने लंगर सिस्टम को संगत विद पंगत के साथ स्टार्ट किया था, उसका आंसर होगा गुरु अमरदास जी। नेक्स्ट बात आती है मंजी सिस्टम की। मंजी सिस्टम जो है सिस्टम स्टार्ट किया था गुरु अमरदास जी ने। जो सती सिस्टम था उसको अबोलिश किया था गुरु अमरदास जी ने। नेक्स्ट बात आती है बौली साहिब। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बौली साहिब जो है ये बनवाया था गुरु अमरदास जी ने गोइंदवाल में। गोइंदवाल में इसमें जो टोटल पौड़ियाँ हैं वो हैं 84, चौरासी पौड़ियाँ हैं इसमें जो बौली साहिब है गोइंदवाल में। नेक्स्ट बात आती है मुगल एम्परर की। मुगल एम्परर जो हैं हुमायूं एंड अकबर हैं। मुगल एम्परर जो हैं इनके समय में वो हैं हुमायूं एंड अकबर। और उसके बाद नेक्स्ट बात आती है ज्योति जोत की। ज्योति जोत इन्होंने समाये थे पंद्रह सौ चौहत्तर गोइंदवाल में। पंद्रह सौ चौहत्तर गोइंदवाल में गुरु अमरदास जी ने अपने ज्योति जोत समाये थे। नेक्स्ट नेक्स्ट सिखों के गुरु आते हैं हमारे गुरु रामदास जी। गुरु रामदास जी जो हैं ये हैं हमारे फोर्थ सिखों के गुरु। यहाँ पर फोर्थ आएगा। फोर्थ सिखों के गुरु हैं गुरु रामदास जी। इनका जो रियल नेम है यानी कि बचपन का नाम था इनका, वो क्या था? भाई जेठा जी। भाई जेठा जी जो है ये है इनका बचपन का नाम। रियल नाम पूछा जाता है कि गुरु नानक गुरु रामदास जी का जो रियल नेम था वो क्या था, उसका आंसर होगा भाई जेठा जी। जैसा मैंने आपको एक और चीज़ बतानी थी यहाँ पे, गुरु जब गुरु अंगद देव जी डिस्कस किए थे, इनका जो रियल नेम था वो था भाई लहना जी। भाई लहना जी पूछते हैं किस सिख गुरु का रियल नाम था, वो था गुरु अंगद देव जी का। ये भी आप याद रख सकते हो। नेक्स्ट मैं आपको बता रहा हूँ गुरु रामदास जी के बारे में। गुरु रामदास जी का जो जन्म हुआ था वो हुआ था पंद्रह सौ चौंतीस चुन्ना मंडी लाहौर में। चुन्ना मंडी पंद्रह सौ चौंतीस में बर्थ हुआ था गुरु रामदास जी का। फादर का नाम है इनके हरिदास, मदर का नाम है दया जी। उसके बाद नेक्स्ट आती है इनकी वाइफ का नाम। इनकी वाइफ का नाम है बीबी भानी जी। बीबी भानी जी जो हैं ये जैसे मैंने आपको ऊपर बताया था गुरु अमरदास जी की, उनकी बेटी हैं जो बीबी भानी जी हैं। गुरु रामदास जी के साथ विवाह होता है इनका बीबी भानी जी का। इनकी वाइफ का नाम है बीबी भानी जी। इनको गुरु गद्दी मिलती है पंद्रह सौ चौहत्तर में, जब गुरु अमरदास जो हैं उनका जो ज्योति ज्योत समा जाते हैं, उनके बाद इनको गुरु गद्दी दी जाती है पंद्रह सौ चौहत्तर में। नेक्स्ट बात आती है इनके सन्स की। इनके तीन पुत्र थे टोटल, कौन कौन से? पृथ्वीचंद, महादेव, अर्जुन देव। जैसे अगले गुरु बनेंगे आप सभी को पता ही है यहाँ से गुरु अर्जन देव जी यही बनेंगे आगे जाके पांचवें गुरु। ये इनके तीन सन थे, पृथ्वीचंद, महादेव और अर्जुन देव। इन्होंने लावा लिखी थी, ये आपने याद रखना है। ये क्वेश्चन आया था PPSC के कोऑपरेटिव इंस्पेक्टर में, ये आपने क्वेश्चन देखा भी होगा। PPSC के कोऑपरेटिव इंस्पेक्टर जो 2018 में एग्जाम हुआ था उसमें उन्होंने क्वेश्चन पूछा था कि जो लावा है इसको किसने कंपोज किया है, उसका आंसर होता वो, वो गुरु रामदास जी, याद रखिए। नेक्स्ट बात आती है अमृतसर की। इन्होंने फाउंड किया था अमृतसर को। अमृतसर जो सिटी है इन्होंने फाउंड किया था गुरु रामदास जी ने। काफ़ी बार पूछते हैं किसने फाउंड किया था इस अमृतसर शहर को, उसका आंसर होगा गुरु रामदास जी। इन्होंने गोल्डन टेम्पल का जो डिज़ाइन है वो स्टार्ट किया था, यानी कि डिज़ाइन को तैयार किया था गोल्डन टेम्पल का, तो और उसकी जो कंस्ट्रक्शन थी वो स्टार्ट करवाई थी गुरु रामदास जी ने। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा रिपीट होता है ये क्वेश्चन। आपसे पूछा जाता है जो गोल्डन टेम्पल है अमृतसर में इसको किसने स्टार्ट करवाया था, कंस्ट्रक्शन किसने स्टार्ट करवाई थी, उसका आंसर होगा गुरु रामदास जी। इसके लिए जो लैंड है यानी कि जो ज़मीन है वो किसने दान दी थी, वो दी थी अकबर ने। जो ऊपर पैसा लगा था यानी कि जो पैसा लगा था ऊपर वो लगा था सूफी संत मियाँ मीर का। सूफी संत मियाँ मीर जो हैं ये एक मुसलमान थे, इन्होंने पैसा लगाया था हरमिंदर साहब को बनवाने के लिए। जो उसके लिए जगह दान दी थी वो दी थी अकबर ने, याद रखिए। नेक्स्ट बात आती है गोल्ड प्लेटेड की, यानी कि जो सोने की पत्थर चढ़ी हुई है हरमिंदर साहिब के ऊपर, वो किसने चढ़वाई थी, वो चढ़वाई थी महाराजा रणजीत सिंह जी ने। महाराजा रणजीत सिंह ने इस पर गोल्डन परत चढ़वाई थी जो गोल्डन टेम्पल है अमृतसर में, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट बात आती है मुगल एम्परर। इनके समय में एक ही मुगल एम्परर था जिसका नाम है अकबर। अकबर मुगल एम्परर था इनके समय में, याद रखना है आपने। उसके बाद बात आती है ज्योति जोत की। इन्होंने ज्योति जोत समाये थे गोइंदवाल में पंद्रह सौ बयासी में। पंद्रह सौ बयासी में इन्होंने गोइंदवाल में अपने ज्योति जोत समाये थे, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट बात आती है गुरु अर्जन देव जी की। गुरु अर्जन देव जी जो हैं ये सिखों के फिफ्थ गुरु हैं, पांचवें गुरु हैं सिखों के जो गुरु अर्जन देव जी हैं। इनका बर्थ हुआ था पंद्रह सौ तिरसठ गोइंदवाल में। गोइंदवाल में पंद्रह सौ तिरसठ में इनका बर्थ हुआ था गुरु अर्जन देव जी का। इनके जो फादर का नाम है वो है रामदास जी, जैसा मैंने आपको ऊपर बताया था, आगे जाके वही गुरु बनेंगे। इनके फादर का नाम भी बताया था, गुरु रामदास जी हैं इनके फादर का नाम, और मदर का नाम है बीबी भानी जी, और वाइफ का नाम है गंगा जी, ये आपने याद रखना है। उसके बाद इनका एक सन है जिनका नाम है हरगोविंद जी, ये आगे जाके सिक्स्थ गुरु बनेंगे सिखों के, ये आपने आप लोगों को पता ही होगा। गुरु गद्दी, गुरु गद्दी मिली थी इनको पंद्रह सौ इक्यासी में, पंद्रह सौ इक्यासी में इनको गुरु गद्दी मिली थी। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है सिटी, यानी कि कौन कौन सी सिटी इन्होंने फाउंड की थी। ये एकमात्र गुरु थे जिन्होंने दो सिटी फाउंड की थी, कौन कौन सी, तरन तारण और करतारपुर। तरन तारण और करतारपुर सिटी जो हैं ये फाउंड की थी जो गुरु अर्जन देव जी हैं।
इनकी रचनावां जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा फेमस हैं, याद रखिए आप। आदि ग्रंथ, सुखमनी साहिब और बावन अखरी, ये सारी जो रचनावां हैं यानी बुक्स हैं, ये लिखी हैं गुरु अर्जन देव जी ने। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार रिपीट करते हैं। आदि ग्रंथ, सुखमनी साहिब एंड बावन अखरी, ये सारी जो रचनावां हैं ये गुरु अर्जुन देव जी की हैं, याद रखिए। नेक्स्ट बात आती है जो कंस्ट्रक्शन कर, करवाई थी स्टार्ट गुरु रामदास जी ने गोल्डन टेम्पल की, इसकी जो कंस्ट्रक्शन कंप्लीट करवाई थी वो किसने करवाई थी? उसका आंसर होगा गुरु अर्जन देव जी। गुरु अर्जन देव जी ने इसकी जो नींव थी वो तो रखवाई थी, आपको मैंने ऊपर बताया गुरु रामदास जी ने। इसकी जो कंस्ट्रक्शन कंप्लीट करवाई थी वो करवाई थी पंद्रह सौ पचासी में गुरु अर्जन देव जी ने, ये आपने याद रखना है। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है दसवंद और मसवंद सिस्टम की। दसवंद और मसवंद सिस्टम था जो, इसको स्टार्ट किया था गुरु अर्जन देव जी ने। काफ़ी बार पूछते हैं दसवंद और मसवंद सिस्टम जो है ये, ये किसने स्टार्ट किया था, किस गुरु ने स्टार्ट किया था, उसका आंसर होगा गुरु अर्जन देव जी। गुरु अर्जन देव जी जो हैं ये सिखों के गुरु हैं जिन्होंने दसवंद और मसवंद सिस्टम को स्टार्ट किया था। नेक्स्ट बात आती है मुगल एम्परर। कौन से मुगल एम्परर थे इनके समय में, उसका आंसर होगा अकबर और जहांगीर। अकबर जो अकबर और जहांगीर जो हैं ये मुगल एम्परर थे, इनके समय में अकबर का बेटा जहांगीर आया था इस इनके समय में। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है first Guru martyr by Jahangir in 1606 in Lahore. 1606 ईस्वी में लाहौर में इन्होंने अपने ज्योति जोत समाये थे, ये आपने याद रखना है। Due to reason of Jahangir, ये भी आपने याद रखना है। लाहौर में इन्होंने ज्योति जोत समाये थे 1606 ईस्वी में, जो फिफ्थ गुरु थे हमारे गुरु अर्जन देव जी। नेक्स्ट बात आती है गुरु हरगोविंद जी। गुरु हरगोविंद जो हैं ये सिखों के सिक्स्थ गुरु हैं, छवें गुरु हैं सिखों के। इनका बर्थ हुआ था पंद्रह सौ पचानवे गुरु की बडाली अमृतसर के पास है, जो गुरु की बडाली नियर अमृतसर, ये यहाँ पर बर्थ हुआ था गुरु हरगोविंद सिंह जी का। ये इनके जो फादर का नाम है वो है गुरु अर्जन देव जी। गुरु अर्जन देव जी ये इनके फादर थे और जो माता थी इनकी, उनका नाम है बीबी गंगा जी। बीबी गंगा जी इनकी माता का नाम है। इनकी तीन पत्नियां थी यानी कि थ्री वाइफ्स थी। कौन कौन सी? बीबी दमोदरी जी, बीबी महादेवी और बीबी नानकी जी। बीबी दमोदरी जी, बीबी महादेवी, बीबी नानकी जी, ये तीनों हैं गुरु हरगोविंद सिंह जी जो हैं इनकी थ्री वाइफ्स हैं। इनके सन्स थे यानी कि पुत्र थे वो थे पांच, पांच पुत्र थे इनके, सूरजमल, अनी राय, अतुल राय, गुरु तेग बहादुर, गुरदित्ता जी। जैसे गुरु गुरु तेग बहादुर जी आगे जाके गुरु बनेंगे। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है एक डॉटर, एक डॉटर थी यानी कि एक पुत्री थी इनकी, वो थी बीबी बीरो। बीबी बीरो जो थी ये इनकी एक पुत्री थी। नेक्स्ट बात आती है गुरु फर्स्ट गुरु हो made his own army. आपसे पूछा जाता है कौन से गुरु थे सिखों के जिन्होंने अपनी खुद की आर्मी बनाई थी, उसका आंसर होगा गुरु हरगोविंद सिंह जी। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मार्क करके रख लें, पंजाब के वेरियस एग्जाम में रिपीट हो चुका है ये क्वेश्चन। गुरु हरगोविंद सिंह जी जो हैं इन्होंने अपनी आर्मी बनाई थी खुद की। इनके पास दो तलवारें थी, जिनका नाम है मीरी और पीरी। मीरी जो है ये मिलिट्री लीडर को शो करती थी, जो पीरी है ये एक पीर को शो करती थी, जो कि एक स्पिरिचुअल गुरु माना जाता था, पीर इसको शो करता था। जो पीरी है, जो मीरी है, ये मिलिट्री लीडर को शो करती थी, जो मीरी तलवार है। नेक्स्ट बात आती है लोहगढ़ एंड अकाल तख्त। एक लोहगढ़ और एक अकाल तख्त अमृतसर में कंस्ट्रक्ट करवाए थे गुरु हरगोविंद सिंह जी ने, ये भी आपने याद रखना है। ये जो अकाल तख्त कंस्ट्रक्ट करवाया था इन्होंने, इस पर बैठते थे गुरु हरगोविंद सिंह जी, और जो लोग होते थे उनकी जो प्रॉब्लम्स होती थी उनको प्रॉब्लम को सुन के सॉल्व करते थे जो गुरु हरगोविंद सिंह जी थे, ये भी आपने याद रखना है। इनको कहा जाता है बंदी छोड़ बाबा। आपसे पूछा जाता है किस गुरु को कहा जाता है बंदी छोड़ बाबा और सच्चा पातशाह, ये कहा जाता है गुरु हरगोविंद सिंह जी को। ये आपने याद रखना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि जो ये इसलिए कहा जाता है जो 52 हिंदू राजा थे उनको इन्होंने छुड़वाया था जो जहांगीर की कैद में फंसे हुए थे, इसीलिए इनको कहा जाता है बंदी छोड़ बाबा। जो ये प्रॉब्लम सॉल्व करते थे लोगों की, इसीलिए इनको बोला जाता है सच्चा पातशाह, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट बात आती है सिटी फाउंडेड। इन्होंने कौन सी सिटी फाउंड की थी? वो थी कीरतपुर। कीरतपुर इन्होंने सिटी फाउंड की थी, और जो इनकी ज्योति ज्योत का समय है वो है सोलह सौ चौतालीसवीं। जो प्लेस है वो है कीरतपुर। कीरतपुर प्लेस जो है ये इनका ज्योति ज्योत टाइम है सोलह सौ चौतालीस, यहाँ पर इन्होंने ज्योति ज्योत समाये थे कीरतपुर में, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट बात आती है सेवन्थ सिख गुरु की। सेवन्थ सिख गुरु जो हैं वो हैं गुरु हर राय जी। गुरु हर राय जी जो हैं ये सेवन्थ सिखों के गुरु हैं, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट बात आती है बर्थ प्लेस की, यानी कि इनका बर्थ हुआ था कीरतपुर में। कीरतपुर में 1630 में इनका बर्थ हुआ था, याद रखना है आपने। इनके फादर का नाम था गुरदित्ता जी और मदर का नाम था निहाल जी। मदर का नाम था निहाल जी और फादर का नाम था गुरदित्ता जी। और इनकी दो वाइफ्स थी, यानी कि दो पत्नियां थी, कल्याणी जी, कृष्णा जी। कल्याणी जी और कृष्णा जी इनकी दो पत्नियां थी। इनके दो सन्स थे, यानी कि दो पुत्र थे, कौन कौन से? हरकृष्ण जी और राम राय। राम राय और हरकृष्ण जी जो हैं ये इनके दो पुत्र थे। जैसा मैंने आपको ऊपर बताया था, जो गुरदित्ता जी हैं ये किसके पुत्र थे? ये गुरु हरगोविंद सिंह जी के पुत्र थे। जैसा मैंने आपको उन्होंने उनके पांच पुत्रों के नाम बताए थे, गुरु हरगोविंद सिंह जी जो थे उनके पांच पुत्र थे, उनमें से एक पुत्र थे गुरदित्ता जी। आगे इनके एक पुत्र थे जिनका नाम है गुरु हरराय जी, ये आगे जाके सेवन्थ गुरु बने थे। और उसके बाद अगर बात की जाए मुगल रूलर्स की, यानी कि इनके समय में मुगल रूलर्स कौन थे, उसका आंसर होगा शाहजहाँ। शाहजहाँ जो थे ये इनके समय में मुगल रूलर्स थे। इन्होंने एक आयुर्वेदिक का जो हॉस्पिटल था वो कंस्ट्रक्ट करवाया था, कहाँ पर? कीरतपुर में। काफ़ी बार पूछते हैं जो कीरतपुर में कौन सा हॉस्पिटल कंस्ट्रक्ट करवाया था, जो आ, गुरु हैं गुरु हरराय जी, वो है आयुर्वेदिक हॉस्पिटल। ये भी प्लेस भी आपने याद रखना है। कीर्तपुर में कंस्ट्रक्ट करवाया था इन्होंने हॉस्पिटल ये। यहाँ पर जो शाहजहाँ था, जो एक मुगल एम्परर था, इसका एक बेटा था, एक पुत्र था जिसका नाम हाँ नाम था दारा शेखो। दारा शेखो था, इसके पुत्र का ट्रीटमेंट किया गया था इस आयुर्वेदिक हॉस्पिटल में और इसको सही कर दिया गया था, बिल्कुल सही। इसीलिए इसको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है। यहाँ से आयुर्वेदिक हॉस्पिटल से कीर्तपुर में लोकेटेड है ये। पूछा जाता है दारा दारा शेखो जो है ये किसके पुत्र थे जिनका ट्रीटमेंट किया गया था इस हॉस्पिटल में, उसका आंसर होगा शाहजहाँ। ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट आती है बात ज्योति जोत की। इन्होंने ज्योति जोत समाये थे सोलह सौ इकसठ ईस्वी में, कीर्तपुर में ही समाये थे। ये एकमात्र गुरु थे जिनका बर्थ प्लेस और ज्योति जोत प्लेस ये दोनों सेम है। ये आपने बिल्कुल याद रखना है। आपने ये क्वेश्चन देखा भी होगा, his birth place and Jyoti Jot place are same, इसलिए ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। किसी भी सिख गुरु का बर्थ प्लेस और जो ज्योति जोत प्लेस है वो सही नहीं, सेम नहीं है। एकमात्र गुरु हैं जिनका जो बर्थ प्लेस और ज्योति जोत प्लेस सेम है वो है गुरु हर राय जी। ये आपने याद रखने हैं। नेक्स्ट बात आती है श्री गुरु हरकृष्ण जी। श्री गुरु हरकृष्ण जी जो हैं ये सिखों के आठवें गुरु थे। इनका जन्म हुआ था सोलह सौ उनासठ ईस्वी में कीर्तपुर में, सिक्सटीन फिफ्टी नाइन में हुआ था कीर्तपुर में। इनके जो फादर का नाम है वो है गुरु हरराय जी। उसके बाद मदर का नाम है हरकृष्ण जी। हरकृष्णा जी जो है इनकी मदर का नाम है। उसके बाद इनको एक नाम दिया जाता है वो है बाला प्रीतम। आपसे पूछा जाता है किस सिख गुरु को कहा जाता है बाला प्रीतम। बाला प्रीतम कहा जाता है श्री गुरु हरकृष्ण जी को। ये भी आपने याद रखना है। इनको गुरु गद्दी मिली थी सोलह सौ इकसठ ईस्वी में। यहाँ पर आप कंफ्यूज होंगे कि सोलह सौ उनासठ में इनका बर्थ होता है, यानी कि दो साल में, दो साल की एज में इनको गद्दी मिल गई थी। क्योंकि यहाँ पर देखिए ऊपर मैंने यहाँ जैसे बताया यहाँ पर इनकी मृत्यु हो जाती है गुरु हरराय जी की, उसके बाद इनको गद्दी देनी पड़ी थी, इसीलिए कहा जाता है कि सोलह सौ इकसठ में इनको गद्दी दे दी जाती है। बट अगर आपके पेपर में ऑप्शन हो सोलह सौ चौंसठ और पूछा जाए गुरु गद्दी कब मिली थी, उसका आंसर आपने मार्क करना है सोलह सौ चौंसठ, क्योंकि इन्होंने पाँच साल की एज में इस गद्दी पर बैठना स्टार्ट किया था। क्योंकि दो साल का बच्चा कोई भी हो वो गद्दी पर नहीं बैठ सकता है। इसीलिए जो सिखों के ये गुरु थे, ये एकमात्र गुरु थे जो पाँच साल की एज में इस गुरु गद्दी को संभालने वाले गुरु बने थे। ये भी आपने याद रखना है। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है ज्योति जोत की। इनका ज्योति जोत समय था वो समय थे आठ साल की एज में। आठ साल की एज में इन्होंने ज्योति जोत समा दिए थे, क्योंकि इनको एक लाइलाज की बीमारी थी जिनका, जिसका नाम है स्मॉल पॉक्स। स्मॉल पॉक्स की नाम की इनको एक बीमारी थी जिन जिसके कारण इनकी आठ साल की एज में मृत्यु हो जाती है, यानी कि ये ये ज्योति जोत समा जाते हैं आठ साल की एज में। जैसा मैंने यहाँ पर उन सोलह सौ उनासठ में इनका बर्थ बताया है, तो इनकी मृत्यु हो जाती है सोलह सौ सताहठ ईस्वी में, सिक्सटीन सिक्सटी सेवन ईस्वी में इनकी डेथ हो जाती है, ये भी आपने याद रखना है। इनकी याद में एक गुरुद्वारा बंगला साहिब जो है वो कंस्ट्रक्ट करवाया गया था न्यू दिल्ली में, ये आपने याद रखना है। आपसे पूछा जाता है किस सिख गुरु की याद में गुरुद्वारा बंगला साहिब जो है दिल्ली में कंस्ट्रक्ट करवाया गया था, उसका आंसर होगा श्री गुरु हरकृष्ण जी। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिए। नेक्स्ट देखिए गुरु तेग बहादुर जी। गुरु तेग बहादुर जी जो हैं ये सिखों के नौवें गुरु थे, नाइन्थ गुरु थे सिखों के गुरु तेग बहादुर जी। इनका बर्थ हुआ था सोलह सौ इक्कीस में अमृतसर में, ये आपने याद रखना है। गुरु तेग बहादुर जी जो हैं इनका बर्थ हुआ था सोलह सौ इक्कीस में अमृतसर में। इनके फादर का नाम है हरगोविंद जी और माता का नाम है बीबी नानकी जी। और आपने याद रखना है इनको दो टाइटल दिए जाते हैं जिनका नाम है बाबा बकाला जी। आपसे पूछा जाता है कि इसको किस सिख गुरु को बाबा बकाला जी का टाइटल मिला था, उसका आंसर होगा गुरु तेग बहादुर जी और हिंद की चादर। हिंद की चादर और बाबा बकाला जी, ये दोनों टाइटल दिए जाते हैं गुरु तेग बहादुर जी को। इनकी जो पत्नी का नाम था वो था गुजरी जी, माता गुजरी जी जो हैं ये, ये इनकी पत्नी थी गुरु तेग बहादुर जी की, ये आपने याद रखना है। उसके बाद इनका एक सन था जिनका नाम है गुरु गोविंद सिंह जी। ये सिखों के जाकर दसवें गुरु बनेंगे इस, इनके बाद, ये भी आप सभी को पता ही होगा। दसवें गुरु बनेंगे सिखों के गुरु गोविंद सिंह जी। ये इनके पुत्र थे गुरु तेग बहादुर जी के। इनकी माता का नाम था बीबी नानकी जी। इनको गद्दी मिली थी सोलह सौ सतासठ ईस्वी में। जैसा मैंने आपको ऊपर बताया था सोलह सौ सताहठ ईस्वी में इनकी मृत्यु हो जाती है ड्यू टू स्मॉल पॉक्स, इसीलिए इनको सोलह सौ सताहठ में इनको गद्दी दे दी, दी जाती है, यानी कि इनको सौंप दी जाती है सोलह सौ साठ सताहठ ईस्वी में। नेक्स्ट बात आती है सिटी फाउंडेड। इन्होंने एक सिटी फाउंड की थी जिसका नाम है आनंदपुर साहिब। आनंदपुर साहिब जो है ये सिटी फाउंड की थी जो गुरु तेग बहादुर जी हैं। उसके बाद बात आती है मुगल रूलर्स की, यानी कि मुगल रूलर्स कौन थे उस समय में, वो थे औरंगजेब। औरंगजेब था एकमात्र रूलर था जो मुगल रूलर था इनके समय में, गुरु तेग बहादुर जी के समय में। His head taken by Jaita ji from Chandni Chowk to Anandpur Sahib. इनका जो सर था वो धड़ से अलग कर दिया गया था इन मुगलों ने, इसलिए जो भाई जैता जी हैं इनके द्वारा जो इनका हेड है यानी कि सिर है वो चांदनी चौक पे, चांदनी चौक में इनका जो सिर था वो धड़ से अलग किया गया था। वहाँ से भाई जैता जी इन, इनका जो सर है वो उठा के आनंदपुर साहिब में लाते हैं। उसके बाद एक बात और याद रखनी है, लक्की शाह बंजारा। लक्की शाह बंजारा जो हैं, जो बाकी जो बॉडी बचती है उनकी, उसको लेके आते हैं और जो उनका दाह संस्कार होता है वो अपने घर में कर देते हैं। ये अपना अपने घर में ही उनका दाह संस्कार कर देते हैं जो गुरु तेग बहादुर जी हैं। ये एकमात्र गुरु थे जिनको इस तरह की जो है डेथ दी गई थी मुगलों के द्वारा, ये आपने याद रखना है। चांदनी चौक में इनका सर था जो वो धड़ से अलग किया गया था। जिन इनका हेड पूछा जाता है वो कौन लेके आए थे, उसका आंसर होगा भाई जैता जी। इनका जो धड़ लेके आए थे वो लेके आए थे लक्की शाह बंजारा। उसके बाद इनकी याद में एक गुरुद्वारा बना था दिल्ली में, यहाँ पर चांदनी चौक पे इनकी जो मृत्यु हुई थी वहाँ पे गुरुद्वारा रिकबगंज, गुरुद्वारा रिकबगंज दिल्ली में कंस्ट्रक्ट करवाया गया था।
ये आई थिंक वहाँ पे कंस्ट्रक्ट करवाया था, जहाँ पर जो लक्की शाह बंजारा है, जिसने उस, उनकी जो बॉडी है, वो उसका जो दाह संस्कार था वो किया था। उसके बाद एक गुरुद्वारा शीशगंज भी बनवाया गया था, जहाँ पर इनका जो सर है वो धड़ से अलग किया गया था। वहाँ पर एक गुरुद्वारा कंस्ट्रक्ट करवाया गया था चांदनी चौक दिल्ली में, ये भी आपने याद रखना है। उसके बाद ज्योति जोत, इनका जो ज्योति जोत का समय है वो है सोलह सौ पचहत्तर। सोलह सौ पचहत्तर में इन्होंने ज्योति जोत समा दिए थे, ये आपने याद रखना है। ये सारा का सारा जो डेटा है वो है गुरु तेग बहादुर जी के बारे में। नेक्स्ट बात आती है सुपर इंपॉर्टेंट गुरु गोविंद सिंह जी के बारे में, जो लास्ट गुरु थे सिखों के, टेंथ गुरु थे सिखों के। काफ़ी बार ही पूछते हैं जो सिखों के लास्ट गुरु थे वो कौन से थे। ऑप्शन दे देते हैं आपको गुरु गोविंद सिंह जी, गुरु नानक देव जी, और एक दे देंगे, दे देंगे आपको ऑप्शन गुरु ग्रंथ साहिब, जो होली बुक जो है सिखिज्म में वो वो मानी जाती है जो लास्ट सिख गुरु है। इसको इलेवेंथ सिख गुरु के नाम से भी जाना जाता है, ये भी आप याद रखिए। जो इलेवेंथ सिख गुरु हैं सिखों के, उनका नाम है, जो बुक है सिखिज्म में जिसका नाम है गुरु ग्रंथ साहिब। गुरु ग्रंथ साहिब है इलेवेंथ सिखों के गुरु, ये भी याद रखिए। अगर बात की जाए इनके बर्थ प्लेस की, वो है पटना साहिब। पटना साहिब बिहार में इनका बर्थ हुआ था सोलह सौ छियासठ ईस्वी में। गुरु गोविंद सिंह जी जो हैं, इनके फादर का नाम है गुरु तेग बहादुर जी, और जो इनकी मदर का नाम है माता गुजरी जी। माता गुजरी जी जो हैं ये इनकी माता हैं गुरु गोविंद सिंह जी की। और इनकी जो वाइफ्स हैं वो हैं तीन वाइफ्स हैं। कौन कौन सी? बीबी अजीत कौर, बीबी साहिब कौर और बीबी सुंदर कौर। मैं रिपीट कर देता हूँ, बीबी अजीत कौर, बीबी साहिब कौर और बीबी सुंदर कौर, ये तीन वाइफ्स हैं गुरु गोविंद सिंह जी की, जो लास्ट गुरु हैं सिखिज्म में। उसके बाद आए थे गुरु ग्रंथ साहिब। नेक्स्ट आती है बात, इनके चार संस थे, ये तो आप सभी को बताने की जरूरत नहीं है, ये तो आप सभी को पता ही होगा। अजीत, जुझार, फतेह और जोरावर, ये चार पुत्र थे गुरु गोविंद सिंह जी के। इनको गुरु गद्दी जो मिली थी वो मिली थी सोलह सौ पचहत्तर ईस्वी में। सोलह सौ पचहत्तर ईस्वी में इनको जो गुरु गद्दी है वो मिली थी। जो सिटी फाउंड थी वो की थी इन्होंने पाउंटा साहिब, दमदमा साहिब एंड मुक्तसर। ये तीन सिटीज़ हैं जो गुरु गोविंद सिंह जी ने फाउंड की थी। जो मुक्तसर है इसको और नाम दिया जाता है, यानी कि इसका पुराना नाम पूछा जाता है, उसका नाम है खिदराना। खिदराना जो है ये पुराना नाम है मुक्तसर का। ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछते हैं, याद रखिए। जैसे ही एक बठिंडा का नाम है ताबर हिंद, जैसे आपने देखा होगा ताबर हिंद जो है ये बठिंडा का पुराना नाम है, ये भी आप याद रख सकते हो। नेक्स्ट आती है बुक्स की। बुक्स यानी कि रचनावा, कौन सी कौन सी जो बुक्स है इनके द्वारा लिखी गई थी श्री गुरु गोविंद सिंह जी के द्वारा। इनकी जो किताबों का संग्रह है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। सबसे पहले बात आती है चौपाई साहिब, जाप साहिब, चंडी दीवार, सवाई, अकाल उस्तत, जफरनामा, शब्द हजारे, दशम ग्रंथ, वचित्र नाटक, ज्ञान प्रमोद, खालसे दी महिमा। ये सारी जो बुक्स हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पिछले दस सालों में जितनी भी बुक्स एंड ऑथर्स से क्वेश्चन पूछा गया है गुरु गोविंद सिंह जी से, वो मैंने सारी की सारी इस वीडियो में इंक्लूड की हैं। सो इससे बाहर आपने याद नहीं करनी है, यही याद रखनी है आपने। चौपाई साहिब, जाप साहिब, चंडी दी वार, सवाए, अकाल उस्तत, जफरनामा, शब्द हजारे, दशम ग्रंथ, विचित्र नाटक, ज्ञान प्रमोद, खालसे दी महिमा। That's it. Next बात आती है मसंद सिस्टम की। जो मसंद सिस्टम स्टार्ट किया था उसको इन्होंने अबोलिश कर दिया था। क्या आप मुझे कमेंट में लिख के ये बता सकते हो? मैंने आपको पहले बताया था कि जो मसंद सिस्टम है वो सिखों के कौन से गुरु ने स्टार्ट किया था। इन्होंने तो इस सिस्टम को अबोलिश किया था जो मसंद सिस्टम था। इसका आंसर मैं आपसे जानना चाहूँगा। आई होप आप अभी सभी इस क्वेश्चन को कमेंट बॉक्स में जरूर अटैम्प्ट करोगे कि मसंद सिस्टम को इंट्रोड्यूस किस गुरु ने किया था। नेक्स्ट बात आती है मुगल एम्परर की। इनके समय में जो मुगल एम्परर थे वो थे औरंगजेब। औरंगजेब जो थे ये मुगल एम्परर थे जो गुरु गोविंद सिंह जी के समय पे थे। नेक्स्ट बात आती है खालसा पंथ की सर्जना, यानी कि खालसा पंथ की जो सर्जना हुई थी वो हुई थी विसाखी वाले दिन सोलह सौ निन्यानवे में, सिक्सटीन नाइन्टी नाइन में गुरु गोविंद सिंह जी ने खालसा पंथ की सृजना की थी विसाखी वाले दिन आनंदपुर साहिब में, जो केसगढ़ केसगढ़ वाला गुरुद्वारा है वहाँ पर की थी ये खालसा पंथ की सर्जना। ये आपने आप सभी को पता होगा केसगढ़ गुरुद्वारा जो है आनंदपुर साहिब में, वहाँ पर की थी इन्होंने विसाखी वाले दिन सोलह सौ निन्यानवे को खालसा पंथ की सर्जना। इन्होंने पांच प्यारों को बुलाया जिनके नाम है दयाराम, धर्मदास, मोहकम चंद, साहिब चंद और हिम्मत दास। ये हैं पांच प्यारास जिनको बुलाया गया इस खालसा पंथ की सृजना को सृजन के लिए। मैं रिपीट कर देता हूँ, दयाराम, धर्मदास, मोहकम चंद, साहिब चंद और हिम्मत दास। नेक्स्ट बात आती है दशम ग्रंथ। दशम ग्रंथ जो है ये किसके द्वारा लिखा गया है? ये लास्ट गुरु जो हैं इनके द्वारा लिखा गया है जो दशम ग्रंथ है। इसमें ये कब लिखा गया था? ये लिखा गया था सतारह सौ आठ में। सतारह सौ आठ जो नंदेड़ है महाराष्ट्र में प्लेस है, वहाँ पर लिखा गया था जो दशम ग्रंथ है। इसकी जो लैंग्वेज है वो है गुरमुखी। गुरुमुखी स्क्रिप्ट है जो दशम ग्रंथ है जो इनके द्वारा लिखा गया था गुरु गोविंद सिंह जी के द्वारा। इसमें जो टोटल राग हैं आपसे पूछा जाता है उसका आंसर होगा इकतीस राग हैं इस दशम ग्रंथ में। उसके बाद अगर पूछा जाए टोटल पेज कितने हैं, पन्ने कितने हैं, उसका आंसर होगा चौदह सौ तीस। उसके बाद अगर पूछा जाए टोटल शब्द कितने हैं, उसका आंसर होगा सतवंजा सौ तिरसठ। सतवंजा सौ तिरसठ जो हैं ये टोटल शब्द हैं, चौदह सौ तीस पेजेस हैं और टोटल राग हैं इकतीस। नेक्स्ट बात आती है इसमें जो वाणी है यानी कि कंपोजिशन है वो किस किस गुरु का है। पहले तो पहले पांच गुरु का, उसके बाद नाइन्थ गुरु का ये कंपोजिशन है। इसमें जो आ, ये जो मैं बता रहा हूँ आपको दशम ग्रंथ, इसमें जो कंपोजिशन है वो है आ, पांच पहले सिख गुरु का, उसके बाद नाइन्थ गुरु का, उसके बाद जो पंद्रह भगत थे उनका, ग्यारह भट्स और चार सिख गुरु, ये थे सभी का कॉम्पोजिशन है जो दशम ग्रंथ है, जो गुरु गोविंद सिंह जी ने संपन्न करवाया था। उसके बाद अगर पूछा जाए इसका जो ओरिजिनल फॉर्म है वो कहाँ पर है, उसका आंसर होगा करतारपुर पाकिस्तान। करतारपुर पाकिस्तान में इसका ओरिजिनल फॉर्म है, ये भी आप याद रख सकते हो। नेक्स्ट बात आती है जोरावर एंड फतेह के बारे में। जो जोरावर और फतेह दो पुत्र थे गुरु नानक देव, गुरु अंगद देव जी के, सॉरी गुरु अंग, गुरु गोविंद सिंह जी के। गुरु गोविंद सिंह जी के दो पुत्र थे जिनका नाम है जोरावर और फतेह फतेह सिंह। इनको सरवंद की जो सरहंद में जो नींव है उसमें जुड़वा दिया गया था वजीर खान के द्वारा। ये तो आप सभी को पता होगा, सरहंद का जो मेला लगता है इन्हीं के कारण लगता है। सरहंद में जोरावर और फतेह को जुड़वा दिया गया था 1704 में सेकंड बैटल ऑफ आनंदपुर साहिब की बैटल में, यानी कि जब सेकंड बैटल हुई थी आनंदपुर साहिब की, उस समय में 1704 में वज़ीर खान जो थे इन्होंने जोरावर और फतेह को सरहंद की नीहों में जड़वा दिया था, यानी कि एक वॉल थी उसमें जड़वा दिया था इन दोनों पुत्रों को। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है अजीत एंड जुझार। अजीत एंड जुझार जो हैं, ये बैटल हुई थी एक चमकौर साहिब की, उसमें शहीद हो गए थे जो अजीत और जुझार थे 1705 ईस्वी में। ये भी आपने याद रखना है। काफ़ी बारी आप सोचोगे कि जो जोरावर और फतेह हैं इनको बाद में चिनवाया गया था, बट एग्जामिनर एग्जामिनर इसको करेक्ट मानता है, इसलिए आपको यही मार्क करना है, इसी हिसाब से ही आपको नंबर मिलेंगे। क्योंकि मैंने नेट पर सर्च किया है, उसमें जो अजीत और जुझार का चमकौर की बैटल में शहीदी था वो 1704 बता रहा था, और जो जोरावर और फतेह का है वो 1705 बता रहा था। बट जो एग्जामिनर ने मार्क किया था, यानी कि सही माना था, वो ये माना था। जोरावर और फतेह ने जो शहीदी प्राप्त की थी वो थी 1704, और अजीत और जुझार ने जो शहीदी प्राप्त की थी वो की थी 1705 में। इसलिए आपको यही याद करना है और यही मान्य होगा। नेक्स्ट देखिए मुगल एम्परर। इनके समय में जो मुगल एम्परर थे वो थे औरंगजेब। औरंगजेब थे इनके समय में मुगल एम्परर गुरु गोविंद सिंह जी के समय में। इन्होंने ज्योति और समाये थे 1708 में नंदेड़, नंदेड़ जो लोकेटेड है महाराष्ट्र में। काफ़ी बार स्टेट दे देते हैं कौन सी स्टेट में इन्होंने ज्योति और समाये थे, तो आपने याद रखना है महाराष्ट्र में ज्योति और समाये थे गुरु गोविंद सिंह जी ने, ये भी आपने याद रखना है। सो ये थे सारे के सारे 10 सिख गुरु जो हमने काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिवली कवर करे हैं। इससे बाहर आपको कुछ नहीं आएगा, बस आपको यही याद रखने हैं सारे के सारे सिखों के रिलेटेड क्वेश्चन जो बनेंगे। नेक्स्ट बात आती है, नेक्स्ट क्वेश्चन थी eighty first number question, which of the following is considered as the eleventh Sikh Guru in the Sikhism. जैसा मैंने आपको ऊपर बताया था, किसको माना जाता है इलेवेंथ सिख गुरु इन सिखिज्म। सिखिज्म में ग्यारहवें सिख गुरु किसे माना जाता है, उसका आंसर होगा गुरु ग्रंथ साहिब। गुरु ग्रंथ साहिब जो है, जो होली बुक है सिखिज्म में, इसको इलेवेंथ सिख गुरु माना जाता है, ये आपने याद रखना है। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है बंदा सिंह बहादुर की। बंदा सिंह बहादुर का जो चाइल्डहुड नेम था, यानी कि बचपन का नाम था, वो क्या था? वो था लक्ष्मण देव। ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं, सारे के सारे याद रखिए। लक्ष्मण देव जो हैं, ये नाम था childhood name of Banda Singh Bahadur. Next बात आती है बंदा सिंह बहादुर के जो पुत्र का नाम था वो क्या था? ये क्वेश्चन आपने देखा होगा PPSC कोऑपरेटिव इंस्पेक्टर में। उसका आंसर है अजय सिंह। अजय सिंह को कहा जाता है पुत्र ऑफ बंदा सिंह बहादुर। ये क्वेश्चन आया था PPSC कोऑपरेटिव इंस्पेक्टर में 2018 के एग्जाम में, याद रखिए। नेक्स्ट बात आती है who killed Wazir Khan in the battle of Chappar Chiri in 1710। जो वजीर खान हैं, जिन्होंने जो सिखिज़्म के जो लास्ट गुरु थे गुरु गोविंद सिंह जी, उनके दो पुत्रों को सरहंद की नींवों में चिनवाया था, वो थे वजीर खान। इसीलिए इन्होंने जो बंदा सिंह बहादुर थे 1710 में चप्परचिड़ी की बेल्ट में बैटल में इनकी हत्या कर दी थी वजीर खान की। ये इन्होंने की थी बंदा सिंह बहादुर में। ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार रिपीट हो चुका है। पूछा जाता है वजीर खान की जो मृत्यु की थी, हत्या की थी, वो किसने की थी? उसका आंसर होगा बंदा सिंह बहादुर, बैटल ऑफ चप्परचिड़ी में। ये भी आपने याद रखना है, 1710 में हुई थी ये। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, first Sikh coin of Punjab किसे कहा जाता है? First Sikh coin of Punjab ये कहा जाता है बंदा सिंह बहादुर को। बंदा सिंह बहादुर को कहा जाता है first Sikh coin of Punjab. Next देखिए, who killed Baba Banda Singh Bahadur in 1716। 1716 में बाबा बंदा सिंह बहादुर की हत्या किसने की थी? वो की थी फर्रुखसियार ने। फर्रुखसियार ने बाबा बंदा सिंह बहादुर जो थे इनकी हत्या कर दी थी फर्रुखसियार ने। ये याद रखिए, इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा। नेक्स्ट बात आती है एट्टी सेवन्थ नंबर क्वेश्चन की, Dal Khalsa form under the leadership of whom. जो दल खालसा फॉर्म हुआ था, यानी कि जब बंदा सिंह बहादुर की मृत्यु हो जाती है उसके बाद एक खालसा की ऑर्गेनाइजेशन बनती है जिसका नाम है दल खालसा। ये किसकी लीडरशिप में बना था? उसका आंसर होगा भाई मनी सिंह जी। भाई मनी सिंह जी की लीडरशिप में बना था जो दल खालसा एक ऑर्गेनाइजेशन बना था। याद रखिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार रिपीट होता है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट देखिए अट्ठासी number question, eighty eighth number question, Sarbat Khalsa meetings took place on the occasion of of the year. जो सरबत खालसा मीटिंग है, मैंने आपको बताया दल खालसा, दल खालसा फॉर्म हो गया, तो हर साल ये एक, एक दो मीटिंग स्टार्ट कर दी थी इन्होंने मीटिंग्स करनी। सरबत खालसा मीटिंग है ये साल में दो बार होती थी, एक तो होती थी दिवाली पर, एक होती थी विसाखी पर। इन्होंने यही पूछा है जो सरबत खालसा मीटिंग्स हैं ये कौन से ओकेजन पर होती थी हर साल के, ये विसाखी और दिवाली पर होती थी। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है उन्यानवे नंबर क्वेश्चन की, एटी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन की, Dal Khalsa divided in the two groups of Sikhism. जो दल खालसा है, जैसे मैंने आपको ऊपर बताया था, ये दो भागों में डिवाइड हो गया था। कौन कौन से बने थे दो भाग? ये थे तरुणा दल और बुद्धा दल। तरुणा दल और बुद्धा दल थे, ये दो ग्रुप में जो सिखिज्म का दल खालसा है वो डिवाइड हो गया था। जो बुद्धा दल है, मैं बता देता हूँ क्या काम करते थे ये। जो बुद्धा दल है, ये जो गुरुद्वाराज होते थे उनको देख रेख करते थे, यानी कि इनका देख रेख का काम होता था। जो बुद्धा दल के लोग होते थे, देख रेख का काम।
और जो तरुणा दल है, इसका जो आ, काम होता था वो होता था जैसे फॉर एग्जांपल किसी लड़ाई के लिए जाना है, उसके लिए जो तरुणा दल के लोग रहते थे वो तैयार रहते थे। तरुणा दल के लोगों को आ, लड़ाई के लिए तैयार रखा जाता था। जब भी कोई युद्ध होता था तो इनको बुलाया जाता था तरुणा दल के लोगों को, क्योंकि इनमें सारे के सारे जो यंग पीपल थे वो भर्ती किए गए थे तरुणा दल के लोगों में। जो बुढ़ा दल थे इनमें सारे के सारे लोग जो बुढ़े बुढ़े लोग आते थे उनको इंक्लूड किया गया था, जिनकी आई थिंक पचास से ऊपर एज थी उनको इंक्लूड किया गया था इस बुढ़ा दल में। नेक्स्ट बात आती है नब्बे नंबर क्वेश्चन की, Chhota Ghallughara took place in which of the following year and on which place. जो छोटा घल्लूघारा है, जैसे आपको पता होगा छोटा घल्लूघारा और बड़ा घल्लूघारा, ये बहुत सारे जो सिखिज़्म पर अटैक हुए थे। छोटा कल्ला कल्लूकारों में काफ़ी सारे सिखों की जो हत्या की गई थी, आप सभी को पता है। छोटा घल्लूघारा जो है, इन्होंने पूछा है कब हुआ था और कौन से प्लेस पर हुआ था। ये हुआ था सतारह सौ छियालीस में और खानोवाना विलेज जो है गुरदासपुर में, वहाँ पर हुआ था जो छोटा घल्लूघारा है। ये याद रखिए, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात आती है वड्डा घल्लूघारा। वड्डू घल्लूघारा जो है ये कब हुआ था और कहाँ पर हुआ था? ये हुआ था सतारह सौ बासठ में और कपूर रहरा विलेज जो है मलेरकोटला में, वहाँ पर हुआ था जो वड्डा घल्लूघारा है। ये याद रखिए, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात आती है मिसल सिस्टम की। बानवे नंबर क्वेश्चन आता है हमारा, Misldhari system formed how many misls in Sikhism. जो मिसलधारी सिस्टम है ये फॉर्म हुआ था, इन्होंने कितनी मिसल्स बनाई थी सिखिज़्म में? इन्होंने बनाई थी टोटल बारह मिसल्स। टोटल बारह मिसल्स में पूरे सिखिज़्म को डिवाइड कर दिया था। अगर पूछा जाए जो मिसलधारी सिस्टम है ये कब फॉर्म हुआ था, उसका आंसर होगा सतारह सौ चौंसठ। सतारह सौ चौंसठ में बना था जो मिसलधारी सिस्टम है। इसमें इन्होंने बारह जो मिसल्स हैं वो बनाई थी। इनके अलग अलग जो लीडर थे वो बनाए गए यहाँ पर, यानी कि हर एक हर एक मिसल्स के लिए अलग से एक लीडर क्रिएट किया गया। जैसे फर्स्ट देखिए करोड़ सिंह मिसली, ये करोड़ सिंघिया मिसल जो है इसके जो फाउंडर थे यानी कि लीडर माने जाते हैं वो है करोड़ सिंह। कैसे याद रखोगे, करोड़ यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है करोड़, ऐसे लिंक करके आप याद रखिए। करोड़ सिंघिया मिसल के जो लीडर हैं वो है करोड़ सिंह। नेक्स्ट बात आती है निशाने वालिया मिसल। निशाने वालिया मिसल जो है इसके जो लीडर थे वो थे दसुंदा सिंह। उसके बाद नेक्स्ट आती है शहीदा मिसल। शहीदा मिसल जो है इसके जो लीडर हैं वो है बाबा दीप सिंह। नेक्स्ट आती है कन्हैया मिसल। कन्हैया मिसल जो है इसके जो लीडर थे वो थे जय सिंह। नेक्स्ट आती है पंगी मिसल। पंगी मिसल जो है ये है हरि सिंह इसके लीडर। नेक्स्ट बात आती है रामगढ़िया मिसल। रामगढ़िया का देखिए, रामगढ़िया यहाँ पर भी है और नाम भी, भी रामगढ़िया है। रामगढ़िया मिसल के जो लीडर हैं वो हैं जस्सा सिंह रामगढ़िया। नेक्स्ट बात आती है आलू वालिया मिसल। आलू वालिया मिसल जो है इसके जो लीडर थे वो थे जस्सा सिंह आलू वालिया। आलू वालिया यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है। नेक्स्ट बात आती है फुलकिया मिसल। फुलकिया मिसल जे के जो फाउंडर थे यानी कि लीडर थे वो थे चौधरी फुल सिंह। इसको कैसे कैसे याद रखोगे आप, जैसे चार लेटर देखिए ये बन गया हमारा यहाँ तक फुल, ये फुल बन गया। यहाँ पर भी देखिए हमें एक फुल दिखाई दे रहा है। ऐसे आप लिंक करके याद रखिए, आपको ज़िंदगी भर नहीं भूलेगा ये ये नाम। फुलकिया मिसल के जो लीडर हैं वो हैं चौधरी फुल सिंह। नेक्स्ट बात आती है तालेवालिया मिसल। तालेवाल यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है। गुलाब सिंह तालेवाल इसके लीडर हैं तालेवालिया मिसल के। नेक्स्ट बात आती है शुक्र चाकिया मिसल। शुक्र चाकिया मिसल जो है इसके जो लीडर हैं वो हैं बुद्धा सिंह। बुद्धा सिंह जो हैं वो हैं लीडर ऑफ शुक्र चाकिया मिसल, चाहे कहा जाए फैजलपुरिया मिसल, क्योंकि एक मिसल के ही दो नाम हैं। काफ़ी बार पूछते हैं फैजलपुरिया मिसल, काफ़ी बार पूछते हैं शुक्र चाकिया मिसल, इसलिए आपको कंफ्यूज नहीं होना है, चाहे शुक्र चाकिया मिसल गिवन हो चाहे फैजलपुरिया मिसल गिवन हो, आपने मार्क करना है बुद्धा सिंह। नेक्स्ट बात आती है निकई मिसल। निकई सिंह, हीरा सिंह निकई थे इसके जो लीडर थे, यहाँ पर भी निकई है, यहाँ पर भी निकई है, ऐसे लिंक करके याद रखिए। नेक्स्ट देखिए सिंह पुरिया मिसल। जो सिंहपुरिया मिसल है इसके जो लीडर थे वो थे कपूर सिंह। या तो देखिए यहाँ पर भी पूरा आ रहा है और यहाँ पर भी पूरा आ रहा है, ऐसे लिंक करके याद रखिए, ज़िंदगी भर नहीं भूलेगा आपको। सिंहपुरिया मिसल के जो लीडर थे वो थे कपूर सिंह, नवाब कपूर सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है तिरानवे number question, who is the Senapati of all misls. कौन से पर्सन हैं जो सेनापति बने थे, सारी की सारी यानी कि बारह के बारह मिसल जो हैं इनके सेनापति बने थे, वो थे जस्सा सिंह आहलूवालिया। ये क्वेश्चन देखा होगा आपने काफ़ी एग्जाम में, आई थिंक पंजाब का जो इलेक्शन कानूनगो का एग्जाम हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था, आप सभी ने देखा भी होगा। Who is the Senapati of all the misls, Jassa Singh Ahluwalia. Next देखिए first Sikh ruler of Punjab, जो फर्स्ट सिख रूलर थे पंजाब के उनका क्या नाम है, उनका नाम है महाराजा रणजीत सिंह। महाराजा रणजीत सिंह थे जो फर्स्ट सिख रूलर थे पंजाब के, याद रखिए। नेक्स्ट आती है महाराजा रणजीत सिंह कौन सी मिसल से बिलोंग करते थे, ये बिलोंग करते शुक्र चाकिया मिसल। शुक्र चाकिया मिसल से बिलोंग करते थे जो महाराजा रणजीत सिंह हैं। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए छियानवे number question, ninety six number question, who ruled over all the twelve misls of Sikhism. कौन से रूलर हैं जिनके द्वारा रूल किया गया था जो बारह मिसल्स हैं इनको कंबाइन करके, वो थे महाराजा रणजीत सिंह। महाराजा रणजीत सिंह एकमात्र रूलर थे जिन्होंने बारह मिसल्स को ज्वाइन करके उस पर रूल किया था। ये अब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Maharaja Ranjit Singh is the right answer, याद रखना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ninety seventh number question, who is the mother in law of Maharaja Ranjit Singh. पूछते हैं आपसे mother in law of Maharaja Ranjit Singh कौन सी है, उसका आंसर होगा सद्दा कौर। क्योंकि जो पॉलिटिकल सिचुएशन थी पंजाब की उस समय में, उस समय इन्होंने काफ़ी ज़्यादा अहमता अहम भूमिका निभाई है जो सद्दा कौर है, इसलिए ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है। आपसे पूछा जाता है जो मदर इन लॉ हैं महाराजा रणजीत सिंह की वो कौन है, उसका आंसर होगा सद्दा कौर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अठानवे number question, Maharaja Ranjit Singh constructed Patna Sahib and Hazur Sahib in which state. जो महाराजा रणजीत सिंह हैं इन्होंने पटना साहिब और हजूर साहिब कंस्ट्रक्ट करवाए थे, दो गुरुद्वारे काफ़ी ज़्यादा फेमस गुरुद्वाराज हैं ये, कहाँ पर कंस्ट्रक्ट करवाए थे? ये जो पटना वाला है ये बिहार में कंस्ट्रक्ट करवाया था, जो हजूर साहिब है ये महाराष्ट्र में करवाया था। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिए। पटना साहिब पटना साहिब कंस्ट्रक्ट करवाया था बिहार में, जो कैपिटल है बिहार की, और जो महाराष्ट्र है में करवाया था वो था हजूर साहिब, याद रखिए। नेक्स्ट देखिए ninety ninth number question, Who adopted the title Sher Punjab, Maharaja of Lahore, Paras and God of five rivers. ये सारे टाइटल्स किसको दिए जाते हैं? ये महाराजा रणजीत सिंह को टाइटल दिए जाते हैं। ये हैं title Sher Punjab, Maharaja of Lahore, Paras, God of five rivers. Next question आता है hundred question, who is the immediate successor of Maharaja Ranjit Singh. Maharaja Ranjit Singh की डेथ के बाद जो इमीडिएट सक्सेसर बने थे उनका क्या नाम है? उनका नाम है खड़ग सिंह। खड़ग सिंह जो हैं ये इमीडिएट सक्सेसर बने थे महाराजा रणजीत सिंह की डेथ के बाद। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो इलेक्शन करने को एग्जाम हुआ था उसमें यह क्वेश्चन पूछा गया, आई थिंक 2016 में हुआ था, उसमें क्वेश्चन पूछा गया था who is the immediate successor of Maharaja Ranjit Singh, वो थे खड़ग सिंह। नेक्स्ट आता है 101 number question, who is the last Sikh ruler of Punjab. Sikh ruler के लास्ट सिख से वो कौन से थे? वो थे महाराजा दलीप सिंह। यानी कि इमीडिएट सक्सेसर जो थे वो थे खड़ग सिंह, जो लास्ट सिख रूलर थे पंजाब के वो थे महाराजा दलीप सिंह। ये क्वेश्चन भी बार बार रिपीट होता है। उसके बाद दो एंग्लो वॉर हुई थी, एक तो फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर हुई थी, एक हुई थी सेकंड एंग्लो सिख वॉर। वो मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन सी हैं। फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर हुई थी 1845 से लेकर 46 ईस्वी तक का। जो इसमें चार वॉर हुई थी, कौन कौन सी हुई थी वो मैं यहाँ पे बता देता हूँ आपको। Battle of Mudki, battle of Firoz Shah, battle of Baddowal, battle of Sobraon, ये चार बैटल हुई थी। जो बैटल ऑफ मुड़की वाली है ये 1845 में हुई थी, इसको जीता था ब्रिटिशर्स ने। आप सोचेंगे जो ये किसके किसके बीच हुई थी, उसका आंसर होगा ब्रिटिशर्स और सिख्स। ब्रिटिशर्स और सिख्स के बीच हुई थी ये बैटल्स। इसको जीता था ब्रिटिशर्स ने जो बैटल ऑफ मुड़की हुई थी। उसके बाद ये 1845 में हुई थी, ये भी याद रखना है। जो पहली दो बैटल हुई हैं 1845 में हुई हैं। दूसरी हुई थी बैटल ऑफ फिरोज शाह, इसको भी जीता था ब्रिटिशर्स ने। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है बड्डोवाल बैटल की, ये 1846 में हुई थी और ये भी 1846 में हुई थी, सबराओं में हुई थी। जो ये एकमात्र बैटल थी जो सिखों के द्वारा जीती गई थी, बद्दोवाल की जो बैटल हुई थी। यही क्वेश्चन एग्जाम में आता है क्योंकि ये सिखों ने जीती थी। आपसे पूछा जाता है ऐसी कौन सी बैटल थी जिसको सिखों के द्वारा जीता गया था, वो थी battle of Baddowal, first Anglo Sikh war के दौरान। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिए। बैटल ऑफ सबराउं जो हुई थी 1846 में, इसको जीता था ब्रिटिशर्स ने, ये तो आप सभी को मैंने आप पहले भी बता दिया है। उसके बाद नेक्स्ट बात आती है, यहाँ पर सेकंड से एंग्लो सिख वार आएगा। सेकंड एंग्लो सिख वार जो है वो हुई थी 1848 से लेकर उनंजा ईस्वी तक का। ये पूछा गया था क्वेश्चन लॉर्ड डलहौजी वाला। ये गवर्नर थे, आपसे पूछा गया था जो इंडिया के गवर्नर थे उस समय में जब सेकंड एंग्लो सिख वार हुई थी वो कौन थे। आई थिंक जो बरनाला का कोर्ट का एग्जाम हुआ था उसमें यह क्वेश्चन पूछा गया था, बरनाला के ही पूछा गया था, आई थिंक बरनाला या लुधियाना के एग्जाम में पूछा गया था, आप चेक कर सकते हो। उसमें पूछा गया था सेकंड एंग्लो सिख वार के समय में कौन से गवर्नर थे इंडिया के, उनका नाम है लॉर्ड डलहौजी।
सेकंड एंग्लो सिख वार में भी चार बैटल होती हैं टोटल। इसमें दो बैटल जो हैं वो सिखों के द्वारा जीती जाती हैं और जो दो बैटल होती हैं वो ब्रिटिशर्स के द्वारा जीती जाती हैं। सबसे पहले आती है रामनगर की बैटल। रामनगर की बैटल अठारह सौ अड़तालीस में होती है, ये सिखों के द्वारा जीती गई थी। उसके बाद चिड़ियावाला की बैटल, जो चिड़ियावाला की बैटल है अठारह सौ उनंजा में हुई थी, ये सिखों के द्वारा जीती गई थी। उसके बाद नेक्स्ट आती है battle of Multan. Battle of Multan जो है अठारह सौ उनंजा में हुई थी, ये भी जीती गई, ये जीती गई थी ब्रिटिशर्स के द्वारा। ये दोनों ब्रिटिशर्स के द्वारा, ये दोनों सिखों के द्वारा। बैटल ऑफ गुजरात, ये क्वेश्चन भी आया था जो एग्ज़ाम हुआ था, जो बैटल एग्ज़ाम हुआ था आपका इलेक्शन कन्नकू का एग्ज़ाम, उसमें पूछा गया था आपसे किसको कहा जाता है बैटल ऑफ गन्स, वो कहा जाता है गुजरात की बैटल को। बैटल ऑफ गन्स किस बैटल को कहा जाता है, उसका आंसर होगा बैटल ऑफ गुजरात। ये क्वेश्चन आपने, अगर आपने एग्ज़ाम दिया है आपको पता होगा। ये जीती है ब्रिटिशर्स ने। ये दोनों इंपॉर्टेंट है जो बैटल्स हैं। नेक्स्ट बात आती है एक सौ दो नंबर क्वेश्चन की। बस थोड़े से क्वेश्चन और बचते हैं, सारी की सारी जो पंजाब की जीके है हमारी कंप्लीट हो जाएगी इसी वीडियो में। श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी जो है ये कब फाउंड हुई थी? ये फाउंड हुई थी पंद्रह नवंबर 1920 को। एसजीपीसी जिसको इन शॉर्ट बोलते हैं, एसजीपीसी श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी, ये फॉर्म हुई थी पंद्रह नवंबर 1920 को। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who become the first president and vice president of SGPC, यानी कि श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के जो फर्स्ट प्रेसिडेंट बने थे और वाइस प्रेसिडेंट बने थे उनका क्या नाम है? उनका नाम है खड़क सिंह। और जो वाइस प्रेसिडेंट बने थे उनका नाम है मास्टर तारा सिंह। प्रेसिडेंट बने थे खड़क सिंह और वाइस प्रेसिडेंट बने थे मास्टर तारा सिंह। नेक्स्ट बात आती है first women president of SGPC. Shiromani Gurdwara Prabandhak committee की जो फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट बनी थी उनका क्या नाम है? उनका नाम है बीबी जगीर कौर। बीबी जगीर कौर जो हैं ये फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट बनी थी एसजीपीसी की। नेक्स्ट बात आती है किसे कहा जाता है नाइटिंगेल और कॉयल ऑफ पंजाब, किसे कहा जाता है? ये दो टाइटल मिलते हैं, कॉयल ऑफ पंजाब और नाइटेंगल ऑफ पंजाब, ये मिलता है सुरेंद्र कौर को। सुरेंद्र कौर को टाइटल दिया जाता है नाइटेंगल ऑफ पंजाब और कॉयल ऑफ पंजाब, याद रखिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए किसे कहा जाता है बीयर्ड मदर टेरेसा, यानी कि मदर टेरेसा की दाढ़ी की फॉर्म में वो किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है भगत पूरन सिंह को। भगत पूरन सिंह को कहा जाता है बीयर्ड मदर टेरेसा। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मैं आपको करवा रहा हूँ, सारे के सारे याद रखिए, किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए हैं पंजाब के एग्जाम में। नेक्स्ट देखिए 107 number question, who is known as the flying Sikh of Punjab. जो फ्लाइंग सिख ऑफ पंजाब कहा जाता है वो कहा जाता है मिल्खा सिंह को। मिल्खा सिंह को कहा जाता है flying Sikh of Punjab. Next देखिए, Punjab is the number one producer of, Punjab number one producer है किस कैटेगरी में? वो है किन्नू। किन्नू की प्रोडक्शन में सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस करता है पंजाब किन्नू, याद रखिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 109 number question, Punjabi university Patiala established at. जो पंजाबी यूनिवर्सिटी है पटियाला में, ये एस्टेब्लिश कब हुई थी? ये हुई थी उन्नीस सौ बासठ में। उन्नीस सौ बासठ में एस्टेब्लिश हुई थी जो पंजाबी यूनिवर्सिटी है पटियाला में। नेक्स्ट बात आती है लाहौर वाली यूनिवर्सिटी यानी कि पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर, ये कब फाउंड हुई थी? ये हुई थी अठारह सौ बयासी में। अठारह सौ बयासी में फाउंड हुई थी जो पंजाब यूनिवर्सिटी है लाहौर में। नेक्स्ट बात आती है पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़। पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ जो है ये फाउंड हुई थी उन्नीस सौ छप्पन में। दोनों में कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए। ये पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर है, ये अठारह सौ बयासी में बनी थी और जो चंडीगढ़ वाली है वो बनी थी उन्नीस सौ छप्पन में। जो खालसा कॉलेज है अमृतसर में, ये कब बना था? ये फॉर्म हुआ था अठारह सौ बानवे में। अठारह सौ बानवे में बना था जो खालसा कॉलेज है अमृतसर में। नेक्स्ट बात आती है Guru Granth Sahib world university. Guru Granth Sahib world university ये कब बनी थी? ये बनी थी 2004 में। ये तो ये भी पूछते हैं कहाँ बनी थी? ये बनी थी फतेहगढ़ साहिब में। ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट देखिए 114 number question, in how many times the president rule applied on Punjab. Punjab Punjab पर टोटल कितने बार प्रेसिडेंट जो रूल है वो लगा है? वो लगा है आठ बार। पंजाब पर टोटल आठ बार प्रेसिडेंट रूल लगा है, ये आपने याद रखना है। क्या आप मुझे कमेंट में लिख के ये बता सकते हो किस स्टेट पर मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइम्स जो प्रेसिडेंट रूल है वो लगा है? इसका आंसर मैं आपसे जानना चाहूँगा। आई होप आप सभी इस क्वेश्चन को कमेंट बॉक्स में जरूर अटैम्प्ट करोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए एक सौ पंद्रह number question, how many times Ahmad Shah Ali Ahmad Shah Abdali attacked on Punjab. Punjab पर कितने टाइम्स अटैक किया है जो अहमद शाह अब्दाली है? इन्होंने किया है आठ बार। आठ बार अटैक किया है अहमद शाह अब्दाली ने पंजाब पर। नेक्स्ट बात आती है पीएससीबी की, यानी कि पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड की। ये कब स्टार्ट हुआ था? ये हुआ था उन्नीस सौ उनहत्तर में। 1969 में स्टार्ट हुआ था पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड, ये याद रखिए, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए, which city is known as Manchester of Punjab. कौन सी सिटी है जिसको मैनचेस्टर ऑफ पंजाब के नाम से भी जाना जाता है? वो है लुधियाना। लुधियाना को कहा जाता है मैनचेस्टर ऑफ पंजाब, ये सिटी है लुधियाना। नेक्स्ट देखिए, which city is known as California of Punjab. California of Punjab किस सिटी को कहा जाता है? वो है अबोहर। अबोहर को कहा जाता है कैलिफोर्निया ऑफ पंजाब। नेक्स्ट देखिए, city of sports in Punjab is, कौन सी सिटी है जिसको स्पोर्ट्स सिटी के नाम से जाना जाता है पंजाब में? वो है जलंधर। जलंधर को कहा जाता है sports city of Punjab. Next आता है Mecca of hockey in Punjab. Mecca of hockey जो है पंजाब में वो है संसारपुर जलंधर। संसारपुर जलंधर है Mecca of hockey in Punjab. Next देखिए, मिनी ओलंपिक। जो मिनी ओलंपिक है पंजाब में वो क्या है, कहाँ पर है? वो है किला रायपुर। किला रायपुर को कहा जाता है मिनी ओलंपिक। नेक्स्ट आती है सिटी ऑफ फर्नीचर। फर्नीचर की सिटी किसे कहा जाता है? वो है करतारपुर। करतारपुर जो सिटी है आई थिंक गुरदासपुर, गुरदासपुर के पास है, उसे कहा जाता है सिटी ऑफ फर्नीचर। नेक्स्ट देखिए, which city is known as the steel city of Punjab. Steel city of Punjab कहा जाता है मंडी गोविंदगढ़ को। मंडी गोविंदगढ़ को कहा जाता है स्टील सिटी ऑफ पंजाब। जो पुष्पा गुजराल Science सिटी है ये कहाँ पर लोकेटेड है? ये लोकेटेड है कपूरथला में। कपूरथला में लोकेटेड है जो पुष्पा गुजराल Science सिटी है। नेक्स्ट आती है who is known as pioneer of Punjab. Pioneer of Punjab किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है मास्टर तारा सिंह को। मास्टर तारा सिंह को कहा जाता है पायोनीर ऑफ पंजाब। नेक्स्ट आती है Which district is known as the white gold, कौन से जिला है जिसको वाइट गोल्ड के नाम से भी जाना जाता है? ये है मानसा जिला। मानसा जिला को कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर कपास जो है वो बहुत ज़्यादा उगाई जाती है, इसीलिए कहा जाता है इसे वाइट गोल्ड का जिला। नेक्स्ट देखिए एक सौ सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, देवी तालाब मंदिर लोकेटेड एट, जो देवी तालाब मंदिर है ये कहाँ पर लोकेटेड है? ये लोकेटेड है जलंधर में। जलंधर में लोकेटेड है देवी तालाब मंदिर। नेक्स्ट देखिए दुर्गियाना मंदिर, बाघा बॉर्डर, समाध ऑफ श्रवण कुमार, रामबाग, जामा मस्जिद, ये सारे जो आ, आ, मंदिर वगैरह हैं या आ, मंदिर बॉर्डर वगैरह हैं ये कहाँ पर हैं? ये हैं अमृतसर में। दुर्गियाना मंदिर, बाघा बॉर्डर, समाध ऑफ श्रवण कुमार, रा, रामबाग और जामा मस्जिद, ये सभी हैं अमृतसर में, याद रखिए। नेक्स्ट देखिए बनासर बाग संगरूर में है। विरासत खालसा कहाँ पे है? ये है अनंतपुर साहिब में। शहीदी जोड़ मेला कहाँ पर लगता है? अनंतपुर साहिब में। होला मोहल्ला मेला कहाँ पर लगता है? अनंतपुर साहिब में। पंजाब स्टॉक एक्सचेंज मार्केट किसे कहा जाता है? ये है लुधियाना, लुधियाना को कहा जाता है Punjab stock exchange market. Next देखिए founder of Namdhari movement. Namdhari movement को एक और नाम दिया जाता है, यह जो है वो है कुक्का मूवमेंट। कुक्का नाम भी दिया जाता है इस नामधारी मूवमेंट को। इसको फाउंड किसने किया था? ये किया था बाबा बालक सिंह जी ने। बाबा बालक सिंह ने फाउंड किया था नामधारी मूवमेंट है। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो तीन क्वेश्चन बनते हैं सारे के सारे मैं आपको करवा देता हूँ जल्दी से। एक सौ तीस नंबर क्वेश्चन है हमारा, founder of Radha Soami movement is, जो रा, राधा स्वामी मूवमेंट है इसके फाउंडर कौन है? ये हैं शिवदयाल सिंह। शिवदयाल सिंह जो हैं ये हैं founder of Radha Soami movement. उसके बाद अगर बात करें हम निरंकारी मूवमेंट की, ये हैं इसके फाउंडर बाबा दयाल। बाबा दयाल जो हैं ये फाउंडर हैं निरंकारी मूवमेंट के, और जो राधा स्वामी मूवमेंट है इसके फाउंडर हैं शिवदयाल सिंह, और जो बाबा बालक हैं ये हैं नामधारी मूवमेंट के। नेक्स्ट देखिए पंजाब में जो टोटल थर्मल प्लांट हैं वो हैं सात, वो मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन से हैं और कौन कौन से ज़िले में लोकेटेड हैं। थर्मल प्लांट टोटल सात हैं। सबसे पहला आता है Guru Nanak Dev thermal plant. Guru Nanak Dev thermal plant जो है ये बठिंडा में लोकेटेड है, बठिंडा जिले में। नेक्स्ट देखिए गुरु गोविंद सिंह थर्मल प्लांट, ये रोपड़ जिले में लोकेटेड है। नेक्स्ट देखिए Guru Hargobind thermal plant, Guru Hargobind thermal power plant जो है ये लहरा मोहब्बत बठिंडा में लोकेटेड है, Guru Hargobind thermal plant. Rajpura thermal plant जो है ये नलाश विलेज राजपुरा में लोकेटेड है। नेक्स्ट देखिए गोइंदवाल थर्मल प्लांट, ये तरन तारण में लोकेटेड है। नेक्स्ट आता है तलवंडी साबो थर्मल प्लांट, ये लोकेटेड है मानसा में, मानसा में लोकेटेड है जो तलवंडी साबो थर्मल प्लांट है। नेक्स्ट देखिए गिद्दड़बाहा, गिद्दड़बाहा थर्मल प्लांट है जो ये बठिंडा में लोकेटेड है। ये साथ के साथ आपने याद रखने हैं, एक ना एक क्वेश्चन पूछा जाता है इससे जो थर्मल प्लांट होते हैं पंजाब के। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट लास्ट टॉपिक है हमारा आज का hydro plants in Punjab. Punjab में टोटल हाइड्रो प्लांट कितने हैं? वो हैं चार। टोटल चार हाइड्रो प्लांट्स हैं पंजाब में। कौन कौन से और कहाँ कहाँ पे हैं ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछते हैं, मैं बता देता हूँ आपको। Ranjit Sagar dam hydro plant ये है रावी रिवर पर और पठानकोट में जिले में लोकेटेड है। याद रखिए रंजीत, ये दो टाइप से पूछते हैं, आपसे पूछते हैं कौन से नदी पे है और कौन से ज़िले में है, दोनों याद रखने हैं आपने।
रंजीत सागर डैम जो है हाइड्रो प्लांट, ये रावी नदी के किनारे पे है और जो ये डैम है ये लोकेटेड है पठानकोट में। नेक्स्ट आता है अपर वारी दोआब कैनाल हाइड्रो प्लांट, ये लोकेटेड है रावी नदी के किनारे पे और जो लोकेटेड है वो लोकेटेड है पठानकोट में। उसके बाद नेक्स्ट आती है, नेक्स्ट बात आती है Anandpur Sahib hydro power plant की, ये लोकेटेड है सतलुज रिवर के कंधे पे और जिला जो है वो है रोपड़। नेक्स्ट आता है last Mukerian hydro power plant, ये है ब्यास रिवर के नदी पे किनारे पे और जो जिला है वो है होशियारपुर। सो ये थी पंजाब की कंप्लीट जीके जो हमने काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिवली कवर करी है, काफ़ी डिटेल में कवर करी है। जो पंजाब की जो कंप्लीट history थी, जीके थी और जो स्टैटिक थे, सारे पॉइंट मैंने आपको इस वीडियो में डिटेल में बताए हैं। ये वीडियो बाइलिंगुअल था, यानी कि जो स्क्रीन की भाषा थी वो इंग्लिश ही थी और जो उच्चारण था वो था हिंदी में। इसके बाद एक वीडियो आएगी प्योर पंजाबी में, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट प्योर पंजाबी में प्रेफर करते हैं। इसके बाद एक वीडियो प्योर पंजाबी में आएगी, यही वीडियो बिल्कुल प्योर पंजाबी में, यानी कि जो स्क्रीन की भाषा होगी वो भी पंजाबी होगी और जो उच्चारण होगा वो भी पंजाबी में होगा। बहुत जल्द ये वीडियो भी आपको मिल जाएगी। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं, क्योंकि ये वीडियो जो है ये आपके जो पंजाब स्टेट के लोकल एग्ज़ाम होते हैं, जैसे PSPCL हो गया, उसके बाद PPSC के कोऑपरेटिव इंस्पेक्टर वगैरह के पेपर कंडक्ट करवाती है PPSC जो ऑर्गेनाइजेशन है, फूड सप्लाई का हो गया और जो पटवारी हो गया पंजाब का, इस लेवल के जो भी एग्ज़ाम हैं सभी के लिए ये वीडियो जो है वो आपके लिए सुपर इंपॉर्टेंट रहेगी। क्योंकि इस वीडियो से आप अपने एग्ज़ाम में अगर Punjab GK टोटल जीके 25 मार्क्स की आती है, मान लीजिए 25 मार्क्स की आपकी टोटल जीके आती है, इसमें से आपके 2 से 3 क्वेश्चन जरूर आएंगे। हो सकता है 4 से 5 पूछे जाएं, बट 2 से 3 क्वेश्चन जरूर आएंगे आपके इस वीडियो से, क्योंकि सारी की सारी जो वीडियो है वो पूरी knowledge से भरी हुई है और पूरी की पूरी जो स्टैटिक जीके है पंजाब की वो एक ही वीडियो में कवर की गई है, 2 घंटे की वीडियो में। यानी कि आप सोच सकते हो कि 2 घंटे में आपकी पूरी की पूरी जो जीके है पंजाब की वो कवर हो जाएगी इस वीडियो के माध्यम से। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपका इस वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट है, कन्फ्यूज़न है, तो कमेंट बॉक्स में बताइए। आपका जो कमेंट है वो 100% रिप्लाई किया जाएगा और जो आपका डाउट है, कन्फ्यूज़न है, वो 100% जो है वो क्लियर की जाएगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, ताकि जो भी कैंडिडेट्स पंजाब के हैं वो किसी भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं पंजाब के लिए, उनके पास ये वीडियो पहुंच सके और अपने एग्ज़ाम में अच्छे से अच्छे स्कोर कर पाएँ।
और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल वाईफाई एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद एक घंटी का बटन होता है जिसको बोलते हैं बेल आइकन, उसको भी ज़रूर दबाना है आपने। आप मुझसे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी जुड़ सकते हो। अगर आपका कोई डाउट है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो, बता सकते हो। कमेंट बॉक्स में अगर ज़्यादा कमेंट बॉक्स हो जाते हैं तो रिप्लाई करना पॉसिबल नहीं होता है, इसलिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो। दोनों के जो लिंक हैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, वहाँ से आप डायरेक्ट विज़िट कर सकते हो। आप हमारा जो टेलीग्राम का चैनल का ग्रुप है वो उसे भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसका नाम है वाईफाई एजुकेशन के नाम से क्रिएट किया गया है, उसको ज्वाइन कर सकते हो। आप सर्च करोगे आपको सबसे ऊपर मिलेगा वाईफाई एजुकेशन का जो टेलीग्राम का ग्रुप का चैनल है। अदरवाइज़ उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहाँ से आप डायरेक्ट वहाँ पर विजिट कर सकते हो। सो इस Video में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट Video में। So thanks for watching, take care, good bye, God bless you all, keep supporting WiFi Education.